देखिए ओवरहेड वाला जो चैप्टर है ना, ओवरहेड के तीन टॉपिक्स हैं। एक है डिस्ट्रीब्यूशन, एक है मशीन आवर रेट और एक है आपका अलग कंट्रोल रेट। ये तीन टॉपिक हैं। ये मशीन आवर रेट और एक हमारा अलग से चैप्टर है दैट इज सर्विस कॉस्ट। एक अलग से चैप्टर है दैट इज सर्विस कॉस्ट। अब जो सर्विस कॉस्ट है ना और ये मशीन आवर रेट वाला है ना, ये दोनों आपस में सिमिलर सिमिलर, आज करेंगे स्टार्ट तो पता चल जाएगा। तो मैंने क्या करा, ओवरहेड में से ये टॉपिक करा दिया। उसके बाद मैं क्या कराने जा रहा हूं आपको, सर्विस कॉस्ट। ओवरहेड खत्म नहीं हुआ, फिर जैसे ही सर्विस कॉस्ट खत्म हो जाए, क्योंकि सिमिलर है, सर्विस कॉस्ट खत्म होगा फिर हम डिस्ट्रीब्यूशन कर लेंगे, कंट्रोलिंग रेट कर लेंगे, फिर हमारा खत्म हो जाएगा। समझे बात? तो बच्चों को पहले क्लियर होना चाहिए कि क्या पढ़ने वाले आज न्यू चैप्टर है। और मशीन आवर रेट के कुछ और क्वेश्चंस मुझे कराने हैं एक्स्ट्रा, बाकी आप किताब के कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। जितना मैक्सिमम टफ से टफ क्वेश्चन था वो आपने कर लिया था और आप कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं कर पाएंगे। चलिए बेसिकली सर ये चैप्टर है क्या, operating service cost. अब सर्विस कॉस्ट की हम बात करें ना, तो सर्विस जहां जहां मिलता है उनकी कॉस्टिंग कैसे निकाला जाए वो निकालते हैं। अब सर्विस सेक्टर बताओ क्या क्या है। मैं आपको पढ़ा रहा हूं टीचिंग भी, आप हॉस्पिटल में जाते हो, आप स्कूल की बात कर लो, एंड और भी बहुत सारी चीज, ट्रेवलिंग की बात कर लो, ये सारा हमारा सर्विस सेक्टर है। तो इन सभी का कॉस्टिंग पर हर किसी का अलग अलग है। आज जैसे टीचिंग की बात करूं तो पर आवर क्या लगता है, टीचिंग तो पर आवर रेट ही निकालेगा। और हॉस्पिटल की बात करूं तो पर, पर बेडशीट क्या होता है, बेडशीट के हिसाब से काउंट होता है। स्कूल की बात करें तो पर बच्चा क्या लग रहा है, हर बच्चे के हिसाब से काउंट होगा। ट्रैवलिंग की बात करें तो पर किलोमीटर क्या होगा। तो सर्विस कॉस्टिंग बहुत सारा है, लेकिन हमारे सिलेबस में सिर्फ एक इसकी बात करी गई है, इनका हमारे सिलेबस में डिस्कशन नहीं है। तो हम सर्विस कॉस्ट तो करेंगे, सर्विस कॉस्ट या operating कॉस्ट, लेकिन कौन से वाला करेंगे, ट्रेवलिंग का। तो ट्रेवलिंग से आपको क्लियर हो जाना चाहिए साहब कि सर्विस कॉस्ट ट्रेवलिंग का मतलब, अब यहां पे बात आएगी आपका कि कोई आपका बस हो सकता है, कार हो सकता है। जैसे मान लेते हैं दिल्ली और से मान लेते हैं दिल्ली से पंजाब, दिल्ली से पंजाब अगर बस जाएगा तो इस बस के अंदर पैसेंजर बैठे होंगे ना, तो एक पैसेंजर से कितना किराया लेना चाहिए वो निकालना सीखेंगे हम इस चैप्टर में, यानी पैसेंजर पर किलोमीटर। दूसरा, बिना पैसेंजर वाली गाड़ी भी हो सकती है भाई साहब जिसके अंदर सामान जाता है, ट्रक जिसे बोलते हो। तो ट्रक के अंदर सामान या तो किलो के भाव किलो में तुलता है या टन में होता है। तो हर ट्रक का पर टन का क्या किलोमीटर चार्ज लेना चाहिए। जैसे आपने बोला कि भाई मेरा ये सामान है दस किलो का, आप ले जाओ यहाँ से वहाँ तक कितना पैसा लोगे, तो हर किलो का निकाल के फिर हम बताएँगे। तो मेजरली सबसे पहले हमारा मेन फोकस तो किस पे रहेगा सर, इसके ऊपर। क्या है, एक कार है, एक डेस्टिनेशन से, कार की जगह बस यूज कर लेते हैं, एक बस है, एक डेस्टिनेशन से चलेगा दूसरे डेस्टिनेशन पे जाएगा। अब ये बस ऐसा थोड़ी है कि दिन में एक ही बार जाएगा, दिन में आना जाना हो सकता है। तो हम किसी का भी बोलूं, अगर मैं यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस बताऊँ आपको सौ किलोमीटर, मैं बड़ा अजीब बड़ा हैरान हुआ। कई ऐसे जगह होते हैं ना जो आउट एरिया होता है थोड़ा सा, वहाँ पे फैसिलिटी नहीं होता। जैसे मैं यहाँ पे रह रहा हूँ तो यहाँ से आप कैब करो, ओला करो, ऑटो करो, सब मिल जाता है। लेकिन आप उसको जाने को बोलो ऐसी जगह पे जहाँ से फैसिलिटी नहीं है। मान लेते हैं कि हम नागलोई से आगे ले जाते हैं या ऐसे एरिया में ले जाते हैं जहाँ का रास्ता वगैरह खराब है, तो किराया ना डबल बता देता है मेरे को। मैंने बोला भाई जाने का तो इतना नहीं लगता, मीटर से चल लो भाई, रूल के हिसाब से चलो। बोलता भाई साहब उधर से सवारी मिलनी नहीं है, खाली आएँगे। मैंने बोला खाली आएँगे वो तो आपके सरदर्दी है। बोला नहीं, वो आप, आपको ही देना पड़ेगा। यानी डेस्टिनेशन की बात करें तो सिर्फ जाने का डेस्टिनेशन नहीं होता। अगर मैं बोलूं ये सौ किलोमीटर है तो सौ किलोमीटर तो भाई साहब जाने का है, तो ये बस कितने किलोमीटर जाएगा, जाने के बाद वापसी भी तो आएगा। तो जब जाने के बाद वापसी आएगा ना, उसे बोलते हैं वन ट्रिप। ट्रिप का मतलब समझे कि वहाँ गए और वहाँ से वापसी आ गए, तो एक ट्रिप हो गया बस का, ठीक है। अब हमें निकालेंगे पर पैसेंजर किलोमीटर, तो मे बी पॉसिबल है कि इसके अंदर चालीस सीट है तो चालीस के चालीस लोग बैठ के नहीं जाते होंगे, कई बार नहीं खड़े होके नहीं, एक दो सीट खाली भी चली जाती होगी, ठीक है ना। तो एक दो सीट खाली जब चले जाता है तो मान लेते हैं चालीस सीट में अगर चार सीट खाली चलेगी तो कितने परसेंट कैपेसिटी पे चल रहा है, नब्बे परसेंट की कैपेसिटी पे, क्योंकि चालीस में से चार तो गए ही नहीं, छत्तीस ही गए, तो कितने परसेंट कैपेसिटी पे चल रहा है, तो नब्बे परसेंट कैपेसिटी पे चल रहा है। अगर मैं बोलूँ ना पैसेंजर किलोमीटर बताइए, तो नब्बे परसेंट मतलब छत्तीस पैसेंजर होगा, जाएगा कितने सौ किलोमीटर, बस कर दो इसको, और आएगा कितने सौ किलोमीटर, या दो कर देते हैं इसको, इंटू में दो, तो ये आ गया छत्तीस बहत्तर सौ। तो पैसेंजर किलोमीटर ऐसे आ जाएगा बहत्तर सौ, एक बार में ये बस बहत्तर सौ किलोमीटर चलेगा, क्योंकि आप बहत्तर सौ किलोमीटर नहीं है, बहत्तर सौ पैसेंजर किलोमीटर है ये, पैसेंजर किलोमीटर। अब पहले छोटी-छोटी बातें हम डिस्कस कर लेते हैं, फिर क्वेश्चन पे आएंगे, टॉपिक पे। यानी सर्विस कॉस्ट, ट्रेवलिंग वाले क्या करते हैं सर, एक जगह से कार या बस हो सकता है, एक जगह से चलाते हैं दूसरे जगह से जाते हैं, उसके अंदर पैसेंजर की बात की जाएगी और पैसेंजर उसके अंदर हो सकता है कि फुल कैपेसिटी पे चले और ज़्यादा पे भी चल सकता है, जैसे बोला खड़े होकर जाएंगे तो एक्सेस कैपेसिटी हो गया, और ज़्यादा से ज़्यादा कम कैपेसिटी पे चलता है, जाना और आना। आप बताइए जब बस चलता है तो उसके ऊपर क्या-क्या खर्चा होता है, बस चलेगा तो क्या-क्या खर्चा होगा? एक टोल टैक्स बोला इन्होंने कि भैया जाएंगे तो टोल टैक्स का खर्चा होगा, और बताइए पेट्रोल, सबसे मेन खर्चा तो यही है, पेट्रोल कह लो और डीजल भी होता है, डीजल समझते हो, पेट्रोल डीजल और फ्यूल, पेट्रोल डीजल फ्यूल, दिया ने कहा इंश्योरेंस का भी खर्चा होता है, मेंटेनेंस का भी खर्चा होता है, सही बात है भाई, पंचर हो गया, खराब हो गया। इसके बाद ड्राइवर की भी सैलरी होगी, कंडक्टर की भी सैलरी होगी, वहां कंडक्टर भी रहते हैं। रिपेयर मेंटेनेंस बिल्कुल सही है वंशिका का, ड्राइवर की सैलरी है सर, रिपेयर, साथ के साथ ये टायर की भी खर्चे हो सकते हैं, टायर घिस घिस जाता है हमारा चल चल के, ठीक है ना। डेप्रीशिएशन भी होगा, ट्रक भी तो घिसेगा हमारा, डेप्रीशिएशन भी होगा। अब गराज में रखेंगे वहां का भी किराया हो सकता है ना, अब रोड पे छोड़ दोगे तो शीशा तोड़ गया, ये तोड़ गया, तो आपको गराज प्रॉपर ले लेते हो तो गराज का भी खर्चा होता है। उसके बाद ना आपको ऐसा नहीं है कि बस खरीदा चलो भाई पंजाब, गवर्नमेंट बोलती है लाइसेंस है, हाँ जी है लाइसेंस, लाइसेंस के अलावा एक और लाइसेंस लगता है रूट परमिट, कि आप कहां से कहां तक जाएंगे कहां से आएंगे, टोल टैक्स हो गया, रूट परमिट का भी खर्चा होगा हमारा, ठीक है ना। सेम और भी कई तरीके के खर्चे हो सकते हैं इसके अंदर। तो हम क्या करेंगे, सारे खर्चों को जोड़ देंगे और उसको पैसेंजर किलोमीटर से डिवाइड कर देंगे, आ जाएगा पर पैसेंजर किलोमीटर कॉस्टिंग, ठीक है ना। वॉशिंग का खर्चा हो सकता है, सर्विस का खर्चा हो सकता है, परमिट का खर्चा हो सकता है, यानी जितने भी आप सोच सकते हो सभी प्रकार के खर्चे हो सकते हैं, जितने भी सोच सकते हो सभी प्रकार के आपके खर्चे हो सकते हैं, ऐसे दिक्कत नहीं है, है ना। अब दूसरी बात, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर नई नए स्टूडेंट हैं, तो भैया जो बच्चे नए हैं चाहे पुराने, कोई फर्क नहीं पड़ना, नया चैप्टर है, बिल्कुल सब कुछ समझ में आएगा, बिल्कुल समझ में आएगा। और ये लास्ट चैप्टर है एक तरीके से, बाकी अभी क्लास खत्म नहीं होगी, मान लेते हैं इस महीने में अगर हमारा सिलेबस खत्म हो जाता है या एक दो तीन तारीख को खत्म हो जाता है तो इसका मतलब ये नहीं कि नहीं, फिर भी हम स्ट्रेटेजी बना के पढ़ते रहेंगे, ठीक है ना। तो सर आपको मोटा मोटा आइडिया लगा कि हम क्या सीखने जा रहे हैं। हम सीखने जा रहे हैं सर्विस कॉस्ट ट्रेवल का। तो इसका खर्चा निकालने का देखो तरीका क्या होता है। मैं ये चैप्टर बीच में इसलिए स्टार्ट कर रहा हूँ, बीच में नहीं शुरू से ही कर रहा हूँ वैसे, मतलब उस चैप्टर को स्टॉप करके, क्योंकि मुझे लगता है कि बच्चे ना जल्दी समझ जाते हैं। मैं हर बार मैं ये एक्सपेरिमेंट करता हूँ, मतलब बच्चों को कोशिश करता हूँ, तो बच्चे बोलते हैं सर ये तो सेम ही चैप्टर है, तो काम आसान हो जाता है। और जब अलग से कराता हूँ तो बच्चे एक हफ्ते ले जाते हैं, और जब इनके साथ करा देता हूँ ना तो एक हफ्ते में दोनों निपटा देते हैं वो। चलिए ये बन गया हमारा operating कॉस्ट शीट। भाई साहब कॉस्ट शीट का मतलब होता है वो शीट, वो टेबल, वो जगह जहां सारी कॉस्टिंग की गणना की गई है, कॉस्टिंग का कैलकुलेशन किया गया है, उसको बोलते हैं कॉस्ट शीट। तो operating कॉस्ट शीट, तो आप ये मत समझिएगा कि कॉस्ट शीट वाला चैप्टर है। अब यहां पे भी दो प्रकार के खर्चे हैं सर, एक हमारा फिक्स खर्चा है और एक रनिंग खर्चा है। एक फिक्स खर्चा है और एक रनिंग खर्चा है। अब आपको लग रहा है सर पहले भी तो था, इसीलिए तो ये चैप्टर करवा रहे हैं। फिक्स खर्चे कौन से होते हैं जो कि होना होना तय है, जैसे कि आपका मान लेते हैं पहले ड्राइवर सैलरी ले लेते हैं, ड्राइवर का सैलरी, लाइसेंस, पेट्रोल फिक्स नहीं है, चलेगा तो होगा, है ना। अगर हम गाड़ी को, हाँ, डेप्रीशिएशन भी हमारा जो कॉस्टिंग में होता है ना, जितना यूज करेंगे उस पर लगेगा, तो रनिंग में आपने पेट्रोल बताया या इंश्योरेंस बताया तो डेप्रीशिएशन यहां आएगा। आप फिक्स भी होता है कई बार। इसके बाद आपने बताया पेट्रोल या फिर डीजल मान लो, पेट्रोल मान लो, जैसे वहां पावर होता था यहां पेट्रोल है। आपने बोला क्या permit charge, route permit charge, लाइसेंस हो गया, रेंट हो गया, गराज का रेंट, इसके साथ हो गया इंश्योरेंस। और एक बहुत महत्वपूर्ण खर्चा होता है, ज्यादा से ज्यादा जो कार वगैरह लिया जाता है ना, किस्तों पे लिया जाता है, उसका ईएमआई। तो ईएमआई खर्चा नहीं है, उसके ऊपर इंटरेस्ट का खर्चा हमारे लिए माना जाएगा, तो इंटरेस्ट। और भी बहुत सारे खर्चे हो सकते हैं जो मैंने लिख दिए, ठीक है। तो भाई साहब कुछ ऐसे खर्चे हो जाएँगे, ये टोटल कर देंगे। अब रिपेयर हो सकता है, टायर का खर्चा हो सकता है, टायर जितना घिस गया। अब देखो, अब बोलेगा कोई बच्चा सर डेप्रिसिएशन फिक्स होता है, हो सकता है, लेकिन हम अजम्पशन कॉस्टिंग में लेते हैं, यूज के हिसाब से लेंगे। अगर सवाल में आपको लगता है कि फिक्स वाला ही पॉइंट है या क्वेश्चन कह दे तो हम ऊपर शिफ्ट कर देंगे, ठीक है। और क्या हो सकता है, रिपेयर में सब कुछ आ गया, ऑयल, डीजल, मोबिल वगैरह सब कुछ, बहुत सारी चीजें डलती है ना, वो सब आ गया इसके अंदर भाई साहब। अब इसके बाद क्या करें सर, इसका भी टोटल कर देंगे। तो ये टोटल किसका बन गया, बी का, और ये टोटल, समझ रहे हो बात। अब हम टोटल कॉस्ट अगर निकालना हो तो मेरे पास जगह कम है, लेकिन मैं यही करूँगा फिर भी थोड़ा कम। अगर मुझे टोटल कॉस्ट निकालना हो तो क्या करेंगे सर, टोटल कॉस्ट निकालने के लिए कौन बच्चा बताएगा टोटल कॉस्ट? ए प्लस, अब इस पर पैसेंजर किलोमीटर की आपको निकालना है तो डिवाइड कर देंगे इसको किससे, इसको डिवाइड कर देंगे किससे, पैसेंजर किलोमीटर, पैसेंजर किलोमीटर से इसको क्या करेंगे, इस संख्या को पैसेंजर किलोमीटर से डिवाइड कर देंगे तो पर पैसेंजर किलोमीटर रेट आ जाएगा। ठीक है, समझ में आ रही है बात? या फिर इसको यहीं करके दिखा दीजिए या अलग से कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, पेज तो आपको अनलिमिटेड मिलने वाला है एग्जाम में, ठीक है ना, आप अलग से कर दीजिए। मैं तो कहता हूँ हर एक कैलकुलेशन के लिए बड़ा बड़ा करके अलग से कर दीजिए, एग्जामिनर को दिखे तो सही, नंबर काट लेते हैं। इसके बाद अब मुद्दे की बात है सर, पैसेंजर किलोमीटर क्या होता है? पैसेंजर किलोमीटर होता है टोटल किलोमीटर इनटू में नंबर ऑफ पैसेंजर।
नंबर ऑफ पैसेंजर, ये होता है हमारा पैसेंजर किलोमीटर, पैसेंजर किलोमीटर। आपको कॉन्सेप्ट सारा समझ में आ गया होगा। अब लग रहा होगा सर वैसा ही है, कुछ कुछ तो वैसा ही मुझे लगता है, अब आपको पता नहीं लग रहा है नहीं लग रहा, वो अलग बात है। बच्चे कह रहे हैं चालान भी कटता है, हाँ वो भी हो सकता है। फिक्स वेरिएबल कॉस्ट भी कर सकते हो आप। बाकी यहाँ पे फिक्स्ड और रनिंग कॉस्ट हम ज्यादा कर देते हैं। फिक्स का मतलब भैया खड़ा करने का है और रनिंग का मतलब गाड़ी चलने का है, तो फिक्स और रनिंग ज्यादा से ज्यादा यूज होता है। इस्टेब्लिशमेंट चार्ज भी हो सकता है। बड़े देखो आप, खर्चे की कमी नहीं है, ये तो हम वो मोटा मोटी खर्चे लिख के चल रहे हैं जो खर्चा मैक्सिमम इस्तेमाल होता है। खर्चे की कमी थोड़ी ना, फिर बोलोगे पेंट का भी खर्चा है सर, फिर बोलोगे लाइट का भी खर्चा है, बहुत सारे खर्चे हैं इसके अंदर, लेकिन उसके अकॉर्डिंग लेके चल रहे हैं, ठीक है। हम जब तक सवाल नहीं कर लेते ना तो हम पता नहीं चलेगा हमें। मेन सभी को कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि भैया operating कॉस्ट क्या है। operating कॉस्ट का मतलब बस है एक जगह से दूसरे जगह जाएगा और उसका एक किलोमीटर का एक व्यक्ति से कितना किराया कॉस्ट होगा, और अगर पूछा जाए कि किराया कितना लिया जाएगा तो प्रॉफिट का पार्ट ऐड करके कर देंगे। तो अभी हम तो ये निकाल रहे हैं कि हमें कितना पड़ेगा एक व्यक्ति से। मान लेते हैं कि एक किलोमीटर का खर्चा पड़ा डेढ़ रुपया, तो मैं बोलूँगा भाई ये डेढ़ रुपये पचास प्रॉफिट कमाऊँगा, दो रुपए किलोमीटर है, तू दस किलोमीटर गया तो दो रुपए किलोमीटर दस बीस रुपए ला किराया मेरे को। कैलकुलेशन करने का तरीका। तो सर एक क्वेश्चन आपके सामने है, फॉर्मेट बना लेते हैं, और ये क्वेश्चन भी आपकी किताब का उठाया गया है। महेश्वरी मित्तल जिनके पास बुक है उस किताब में से होगा, दिखाने एक बार, मैं बता भी देता हूँ, क्योंकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करता हूँ, क्योंकि दो ही बुक चल रहे हैं, महेश्वरी मित्तल और ये। अब मैं कुछ दिनों बाद एम एन अरोड़ा और टेन ईयर के भी सवाल करवाने चालू करूँगा। चैप्टर का नाम भी बता दूँ कि कई बार मैं ना अपनी मर्जी से बताता हूँ जो होता है, और बुक में कई बार नाम क्या है, operating और service costing ही है। चैप्टर कौन सा है इसमें, तो चैप्टर भी नहीं मिल रहा मुझे। चार सौ चौंतीस, सेवेंटी फोर, मिल गया मिल गया मिल गया।
हाँ जी, operating एंड सर्विस कॉस्ट के नाम से मैं इसे सर्विस कॉस्ट भी बोल दूंगा, operating कॉस्ट भी बोल दूंगा। और ये आपके किताब का ही सवाल है और किताब में हमारा ये सवाल 10.6 के गिवन है, 10.6 है हमारे किताब का सवाल। जिस बच्चे को देखना है वो देख सकता है, किताब है तो बहुत अच्छी बात है, दोनों से कर लेगा वो, ठीक है ना, मैं बताता चलूंगा। चलिए सर, अमाउंट, पर्टिकुलर और operating कॉस्ट। सबसे पहला part fix cost, fix cost, फिर नीचे लिख लेते हैं रनिंग कॉस्ट। एक बच्चे ने बोला सर इसको वेरिएबल कॉस्ट करो आप, मैंने कहा कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। पढ़ लेते हैं क्वेश्चन, पहले सवाल पढ़ लेते हैं। सवाल में कहता है work out appropriate cost sheet. देखो सवाल में क्या कह दिया बच्चा, यहां पे सोचो अरे ये तो कॉस्ट शीट का क्वेश्चन आ गया, कॉस्ट शीट में सर ने तो ऐसा कराया नहीं कहीं पे भी। तो जो हम मशीन आवर रेट कर रहे थे वो भी कॉस्ट शीट था, ये भी कॉस्ट शीट और सिंगल आउटपुट वाला भी कॉस्ट शीट है, आपको समझना पड़ेगा। यूनिट पर इससे पता चला पैसेंजर किलोमीटर निकालना है। For 2016 and 17 for fleet passenger buses by transport company. Fleet का मतलब होता है हमारा कि जो पैसेंजर को भर के ले जाते हैं हम, लाना ले जाना। From the following figure extract books, कहता है कि 5 पैसेंजर बस कॉस्टिंग, यानी हमारे एक बस की कीमत नहीं है, कितने बस है, 5 पैसेंजर बस, पांच पांच बस है। एक की कीमत ये, दूसरे की कीमत ये, तीसरे की कीमत ये, चौथे की कीमत ये, पांचवे की कीमत ये। Okay, yearly depreciation 20% on cost. एक बच्चे ने सवाल भी पूछा था सर हर बार तो डब्ल्यू डी भी लगाते हैं, आप क्यों लगा रहे हो इसके अंदर एस एल एम का? तो मैंने बोला भाई ऑन ऑफ द कॉस्ट का मतलब ही एस एल एम होता है, क्योंकि एस एल एम के कितने नाम हैं आपका, fix cost, original cost method, fix instalment method, straight line, तो ये एस एल एम ही है। Annual repair and maintenance and spare parts 80% of depreciation, भैया जितना डेप्रीशिएशन निकालोगे उसका होगा। कहता है wages drivers 100 rupees each per month, 10 driver है और 10 ड्राइवर को हम कितना देंगे, हर किसी को सौ रुपए हर महीने का। वेजेस एंड क्लीनर, जिसे बोलते हैं हम कंडक्टर, कंडक्टर ही बोलते हैं ना, हाँ कंडक्टर, पचास रुपए। ईयरली रेट ऑफ इंटरेस्ट चार परसेंट ऑफ कैपिटल, ध्यान दीजिएगा। अब हमारे लिए कैपिटल क्या होता है, बस का कॉस्ट, जितने का बस खरीदा वही तो कैपिटल लगाया मैंने, वही कॉस्ट कहा जाएगा। रेंट फॉर सिक्स गैराज, छह गैराज ले लिया और पचास रुपए पर मंथ का है। सिक्स, ये गलत तो नहीं है, गैराजेस छह गैराज क्यों लिया इसने, पचास रुपए ईच पर मंथ, एक मिनट देख लेते, छह ही है। रेंट ऑफ सिक्स, अच्छा रेंट ऑफ सिक्स गैराज, छह गैराज का है, पचास रुपए ईच, नहीं भाई अलग अलग हो गया, पर मंथ हर महीने का, भाई छह गैराज लिया है, बसेस हैं तो रख रहा होगा ये, चलिए कोई बात नहीं। डायरेक्टर फीस चार सौ रुपए, डायरेक्टर का मतलब यहां पे एक ऐसा भी हो सकता है जो कि सुपरवाइजर को ही यहाँ पे डायरेक्टर का शब्द दिया जा सकता है। एक होता है कंपनी वाला, तो कंपनी तो लग नहीं रहा, तो सुपरवाइजर वगैरह को डायरेक्शन जो देता होगा उसका फीस है चार सौ रुपए महीने की। ऑफिस एस्टेब्लिशमेंट खर्चा हजार रुपए महीने की, लाइसेंस एंड टैक्सेस हर महीने का। रियलाइजेशन ऑफ टायर, टायर बेच देता है भाई साहब ये हर छह महीने के बाद बत्तीस सौ रुपए का टायर बेच देता है। नौ सौ passenger were carried over सोलह सौ किलोमीटर ड्यूरिंग द ईयर। अब हमारे बस कितने हैं सर? पांच हैं। अब यहां पे बोलता है कि नौ सौ पैसेंजर वर कैरिड ओवर सोलह सौ किलोमीटर, साफ साफ बता दिया कि भैया नौ सौ पैसेंजर चलेंगे और सोलह सौ किलोमीटर की जर्नी है, तो पहले आपको पैसेंजर किलोमीटर भी चाहिए होगा, तो आप निकाल लोगे नौ सौ इंटू में सोलह सौ। अभी देखते हैं, पहले हम खर्चों को लिख लेते हैं। सबसे पहले हम वेजेस लिख लेते हैं सर, वेजेस, वेजेस लिख लेते हैं पहले, ठीक है, एक एक करके कर, चलते जाएंगे। वेजेस, अब हम मुद्दे की बात यह है, पहले यहां तक देखो समझ में आ गया। मुद्दे की बात है कि हम छह बसेस का काम कर रहे हैं या एक बसेस का काम करेंगे, वो देखने वाली बात है कि किस तरीके से क्या काम होने वाला। क्या सॉरी, हाँ पांच बसेस, गराज छह थे, पांच बसेस का काम कर रहे हैं या फिर हम एक बसेस का करके चल रहे हैं। लास्ट में सवाल ने क्या कहा है, बस ईयर दे दिया और कुछ तो दिया नहीं भाई साहब इन्होंने, बस ईयर देके इन्होंने छोड़ दिया, बोला यही है जो है हमारे पास, अब मान लीजिए जो मानना है आपको, कोई बात नहीं।
चलिए इस सवाल में कुछ अजम्पशन रहेंगे जो मैं बोल दूंगा वो आप लिख लीजिएगा। बस वेजेस देंगे दस ड्राइवर को और एक ड्राइवर को सौ रुपए, तो भैया एक महीने का हो गया। बारह महीने पूरे साल का सब कुछ लेके चलेंगे, क्योंकि कहता है वैसे कैरिड ड्यूरिंग द, तो सब कुछ ईयर में लेके चलना पड़ेगा। तो ये कितने हो गए, बारह सौ इंटू दस, बारह हजार रुपए का तो भैया ड्राइवर का सैलरी चला गया पूरे साल में। वेजेस देंगे अब किसका, क्लीनर का। क्लीनर बोलता है पचास, बीस क्लीनर रखे हैं, बोलता है पचास रुपए लूंगा भैया, बारह और कितने हो गए, ये भी बारह हजार हो गए। Yearly rate of interest four percent on capital. तो सबसे पहले हम बसेस निकाल लें। पहला बस पचास हजार प्लस दूसरा बस एक बीस प्लस तीसरा बस पैंतालीस प्लस चौथा बस पचपन प्लस पांचवा बस अस्सी हजार, सबको जोड़ देंगे, कितने बन गए, तीन लाख पचास हजार रुपए की बस की कीमत है। दैट इज कैपिटल। डेप्रीशिएशन भी इसी पे लगेगा, इंटरेस्ट भी इसी पे लगेगा। तो कहता है कि चार परसेंट इंटरेस्ट है, ईयरली रेट ऑफ इंटरेस्ट चार परसेंट, तो भैया फिक्स ही है ये। कितने थे, साढ़े तीन लाख का चार परसेंट कितने होंगे, सत्तर सत्तर एक सौ चालीस, चौदह हजार, समझे। डायरेक्टर का फीस है भाई साहब, डायरेक्टर रेंट है, रेंट सिक्स गैराज का है, तो रेंट दे रखा है भैया छह गैराज, भगवान जाने कहां कहां यूज कर रहा है ये। पचास रुपए भाई और छह गैराज और बारह महीने, तीन बारह छत्तीस, छत्तीस सौ होंगे। ठीक चल रहा है सब कुछ, समझ में आ रहा है यहां तक? बता दो अभी तक जितने बच्चे लाइव में, बच्चे कह रहे हैं प्लस माइनस ईओ पता नहीं क्या क्या लिख दिया, पांच बस है।
सर लास्ट क्लास अपलोड नहीं हुई, लाइव में जाके देखे, अभी बताएंगे लास्ट क्लास का सारा मामला बताएंगे कि क्या है नहीं है। समझ गए, ठीक है, क्लियर बोल रहे हैं बच्चे, तो आगे बढ़ जाना चाहिए, क्योंकि इस सब्जेक्ट के अंदर ना, इस चैप्टर के अंदर मुझे बहुत कुछ डिटेल उसके अबाउट बताने की थी नहीं, और आप अब देखोगे ना तो आपको कहीं ना कहीं फील आएगा मशीन आवर रेट का, ठीक है। तो इसलिए मैं इन दोनों को साथ लेके चलता हूं कि इसको दो दिन में खत्म कर देंगे हम, और बाकी अलग-अलग लेके करते हैं ना तो टाइम लग जाता है। अब भाई साहब यहां पे डायरेक्टर फीस यहीं डाल दो, डायरेक्टर फीस चार सौ रुपए महीने का, बारह महीने। अगर यहां बोल देता ना एक बस का निकालो, तब फिर थोड़ा सा हम क्या करते, एक बटा पांच, एक बटा पांच वाली कहानी करते। ऑफिस एस्टेब्लिशमेंट हजार इंटू में, भाई तेरा काम बहुत कम है, नीचे आ जा। लाइसेंस फीस, लाइसेंस फीस होते हैं इनके रूट परमिट हजार रुपए बारह महीने। अच्छा एवरी सिक्स मंथ, तो एवरी सिक्स मंथ तो साल में दो ही से तो होंगे, दो हजार, ये भी ध्यान रखने वाली बात। अब डेप्रीशिएशन वगैरह रिपेयर वगैरह तो नीचे जाएगा, तो डेप्रीशिएशन तो साढ़े तीन लाख का सवाल ने खुद बोला था, साढ़े तीन लाख का बीस परसेंट ले लो, सत्तर हजार। रिपेयर सवाल ने क्या कहा था, डेप्रीशिएशन का अस्सी परसेंट ले लो, तो सत्तर हजार डेप्रीशिएशन निकला था उसका। फर्क ये, पहले ना इसको हम पर आवर लेके चलते थे मशीन में, या टोटल लेके चलेंगे, तो फिफ्टी सिक्स। और कुछ है क्या? बस लास्ट में कहता है टायर बेच के पैसे आ गए। खर्चे को जब प्लस कर रहे हैं तो जब टायर बेच के पैसा आ रहा है तो भैया माइनस कर दो, लेस टायर सेल कर दिए बत्तीस सौ रुपए साल में दो बार, total A total B plus कर दीजिए अब छह लाख, ये छह लाख अब इसको कर दीजिए, सात पाँच बारह और छः करिए इसको। हाँ अब मैं यहाँ पैसेंजर किलोमीटर निकाल लेता हूँ। यहाँ पे पैसेंजर किलोमीटर, तो पैसेंजर किलोमीटर क्या बोला था, टोटल कितना चलेगा, तो सोलह सौ, और हर बार कितने, नौ सौ, तो दैट इज पैसेंजर किलोमीटर आ गया चौदह लाख चालीस हजार। अब हम निकाल लेते हैं टोटल कॉस्ट, हमें पता नहीं है, इधर लिख लेते हैं, जगह नहीं है, total cost that is A plus में बी, तो ये आ गया एक उन्नीस प्लस में साठ, टोटल एक अस्सी आ गया। लो जी थोड़ा सा जगह बना लें। एक अस्सी आने के बाद अब हम निकाल लेंगे पैसेंजर पर किलोमीटर, पैसेंजर पर किलोमीटर, तो डिवाइड कर देंगे, एक लाख अस्सी हजार का भाई साहब खर्चा आया और इस खर्चे पे हम चला पाएंगे चौदह लाख चालीस हजार किलोमीटर। डिवाइड करिए जीरो पॉइंट तो वन टू फाइव, तो ये खर्चा हमें हर पैसेंजर से प्रत्येक किलोमीटर, हर किलोमीटर, एवरी किलोमीटर चार्ज कर देना, चार्ज नहीं करना चाहिए, हमारा खर्चा है, कॉस्ट है ये। अगर मान लो मैंने बोला कि मैं दस परसेंट मुनाफा कमाऊंगा तो बताओ पैसेंजर से एक किलोमीटर का कितना लेना है। अगर मैंने बोला जितनी भी कॉस्ट है उसका दस परसेंट मुनाफा कमाऊंगा तो बताइए कितना होगा, दस परसेंट आपका बारह साढ़े बारह पैसे बन रहे हैं ना, तो दस परसेंट इसी का निकाल के ऐड कर दीजिएगा। मैंने प्रॉफिट, सवाल यही तो आएगा एग्जाम में, ये गलत है, तो एक अस्सी तो लिखा है भाई, ये बी का टोटल है और ए का टोटल अलग अलग ले चल रहे हैं ना, ठीक है। तो अगर मैंने प्रॉफिट बोला तो साहब प्रॉफिट प्लस कर देंगे, दस परसेंट बोला है तो जो भी आ जाए जीरो पॉइंट जीरो वन टू और फिर प्लस करके आगे निकाल लेंगे, समझे। बच्चे ने बता भी दिया सर एक रुपए सैंतीस पैसे ले लीजिए तो आपका नुकसान नहीं होगा, बिल्कुल सही जवाब। चलें आगे एक और सवाल देखें, है ना, और थोड़ा सा बड़ा सा सवाल लेते हैं ना, ठीक है।
चलिए साहब क्वेश्चन पढ़ेंगे आराम से तसल्ली से। कहता है the following information have been secured for the purpose of establishing 2016 full operating cost per truck hour applicable truck operated a service department telecommunication company. Telephone की कंपनी में होता है, जैसे, अ, ट्रक है तो किसी काम के लिए लगा दिया होगा भाई। कहता है 2015 एक्चुअल कॉस्ट यूज 2016, देख ले कहीं वही क्वेश्चन है या दूसरा है। कॉस्ट रेंट, चलिए कोई बात नहीं। कहता है साहब cost of rent, insurance rates and pertaining of garage, इन सब का खर्चा 21,000 है, 1/3 एलोकेटेड टू सर्विस डिपार्टमेंट। कहता है टोटल खर्चा 21,000 आया, लेकिन सर्विस डिपार्टमेंट पे सिर्फ वन, एक बटा तीन ही डालिए। और जो हमारा ये गराज वगैरह ये सब कौन सा डिपार्टमेंट है, सर्विस डिपार्टमेंट में तो आता है, तो वन बाई थर्ड आ जाएगा। मैं फॉर्मेट भी बना लूँ, साथ के साथ करता जाऊँगा। चलिए फिक्स चार्ज, रनिंग चार्ज, इसमें पता है कहाँ पे आपको प्रॉब्लम देगा, पेट्रोल में बस, और कहीं नहीं। कहता है रेंट वगैरह सब कुछ भाई साहब, इन सब की कीमत है 24,000। ईच नहीं बोला, कहता है cost of rent, insurance rates, pertaining service garage वगैरह का लगेगा 21,000, और 1/3 सिर्फ सर्विस डिपार्टमेंट पे होता है। अच्छा 21 है, अभी फिर परेशान होते लास्ट में हम। 1/3 मतलब पहले वाले पॉइंट को देखिए, एक एक पॉइंट करके पढ़ेंगे धीरे धीरे। बच्चे कह रहे हैं बुक में अलग फॉर्मेट में दे रखे हैं, वो छोड़िए, वो कोई दिक्कत नहीं है, वो चलेगा फॉर्मेट तो चलेगा, कोई बड़ी बात नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है सर।
ठीक है, बुक वालों ने पहले टोटल दो कॉलम बना दिया, मैंने एक कॉलम में कर दिया, कोई फर्क नहीं पड़ता। पहला पॉइंट क्लियर है, दूसरे पे आ जाए। The truck belonging to the service department represent one quarter of truck handle by garage. कहता है ये लाइन में कुछ अमाउंट तो नहीं दिया हुआ, कहता है कि ये सर्विस डिपार्टमेंट में रहता है और गराज का जितना भी एरिया ऑक्यूपाई है वो सिर्फ एक बटा चार पार्ट ही इसको ऊपर जा रहा है, एक बटा चार, वन क्वार्टर का मतलब एक बटा चार, ठीक है। Foreman of garage was paid, अब पूरे गराज का फोरमैन के सैलरी, अब ध्यान दीजिए, कहता है कि फोरमैन का यानी पूरे गराज में जितने भी फोरमैन है, कहता है फोरमैन फॉर द गराज। अब यहाँ पे इसने बोल दिया कि भैया जो हमारा truck belonging to the service department request one quarter of the truck handle by the garage, garage सिर्फ वन फोर्थ ही ले रहा है, तो foreman of the garage was paid salary चौसठ सौ रुपए। तो आप दिमाग लगाइए पूरे गराज का जा रहा है चौसठ सौ तो, लेकिन गराज का सर्विस डिपार्टमेंट में कितना है, वन बाय फोर है। All his time was devote to the truck. अब लास्ट में एक लाइन बोल दिया इसने कि जो भी फोरमैन का है सारा का सारा क्या करेगा, डिवोट करेगा किसके ऊपर, गराज के ऊपर। पहले देखिए यहां तक समझ में आ रहा है, मतलब जितना भी टाइम है वो सारा का सारा सर्विस डिपार्टमेंट में देगा। तो फॉरमैन की सैलरी गराज में है चौसठ सौ, all time was devoted to the truck, truck के ऊपर डिवोट कर रहा है, लेकिन ट्रक का हिस्सा कितना हैंडल कर रहा है, one by four. That's why हमारा फॉरमैन की सैलरी, ओहो, फॉरमैन सैलरी चौसठ एक बटा चार, दैट इज सोलह सौ। कहता है heating and lighting cost of garage. अब बताओ ये कितना लिखेंगे, आपको बताना है। हीटिंग एंड, तो बड़ी समझदारी वाली बात करी कि सर इसको भी एक बटा चार करिए क्योंकि गराज में तो एक बटा चार है, दैट इज सेवन फिफ्टी। समझ में आ रहा है। Other running expense fluctuating with the truck operating hour, कहता है दूसरे खर्चे ना वो जितने घंटे चल रहा है उसके हिसाब से बढ़ता घटता रहता है। Amount to be forty eight hundred for eight truck.
In the service department. कहता है अड़तालीस सौ रुपए का खर्चा आता है आठ ट्रक का, अड़तालीस सौ रुपए का खर्चा आता है। सर इंश्योरेंस एक बटा चार नहीं होगा, अभी इंश्योरेंस पे पहुंचे क्या हम? अभी आ जाएंगे देखते हैं। तो कहता है कि आठ ट्रक के ऊपर अड़तालीस सौ का खर्चा होगा सर्विस डिपार्टमेंट में। तो आ जाइए sir running expense, running expense कहाँ आना चाहिए? तो भैया अड़तालीस सौ कह रहा है। अब मुद्दे की बात है कितने ट्रक पे कह रहा है वो, अब हम देख लेंगे सारा कुछ आठ ट्रक पे था या सारा कुछ एक ट्रक पे था। अगर सारा कुछ एक ट्रक की जानकारी है तो डिवाइड कर देंगे वन बाय एट, हाँ एक का निकालने के लिए, ठीक है। तो जो भी आ जाएगा, छह सौ बोल रहे हो, छह सौ लिख दिया लो। कहता है the truck fifty hour in a week, बोलता है ट्रक ऑपरेट पचास घंटे चलते हैं भाई साहब, ये तो मशीन आवर जैसा लग रहा है, और फिफ्टी टू वीक होंगे during the year. During the year working hour each truck is let down hundred hour every year. Let down का मतलब होता है रुक जाता है वर्किंग आवर में, मतलब चलता नहीं है, खराब हो जाता है, ये सब मान सकते हो। तो let down मतलब रुक गया। सौ घंटे per year for repair and maintenance, तो पचास इंटू बावन बताइए कितना हुआ, छब्बीस सौ में तो भाई साहब माइनस रिपेयर में चले गए कितने, सौ। मेरे को तो लग रहा है ये मशीन आवर रेट के अंदर होना चाहिए। As the result strike अगस्त के अंदर स्ट्राइक हो गया और garage was close for two week. अच्छा, यानी दो हफ्ते गराज बंद रहा, वो भी माइनस हो जाएगा स्ट्राइक की वजह से। तो पचास इंटू में दो, यानी सर तेईस सौ घंटे, चौबीस सौ घंटे काम चले। ये सिर्फ और सिर्फ आपको ट्रक का आवर निकालने के लिए जानकारी था। कॉस्ट ऑफ ट्रक, अब कहता है कॉस्ट ऑफ ईच ट्रक चार हजार एंड इट्स स्क्रैप वैल्यू चार सौ, द लाइफ ऑफ एक हजार, दस हजार घंटे, दस हजार घंटे लाइफ है। चलिए डेप्रीशिएशन निकालने के काम आएगा। दैट इज आपका चार हजार माइनस चार सौ और डिवाइडेड बाय दस हजार पर आवर घंटे का आ जाएगा। अभी भी मेरे दिमाग में ना एक चीज चल रहा है जो आपके दिमाग में भी चलना चाहिए कि सारे खर्चे आठ ट्रक के हैं या एक के हैं, है ना।
अब ए, अगर सारे खर्चे आठ के दे रखे हम एक का निकालेंगे तो वन बाई एट और करना पड़ेगा। अगर हम आठ ट्रक का ही निकाल लेते हैं तो किसी को वन बाई एट ही नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, अब इसका पहचानने का क्या तरीका है अभी मैं बताऊंगा, पहले पढ़ लेते हैं। The estimated repair over the life truck, पूरे ट्रक का एस्टिमेटेड रिपेयर का एक्सपेक्टेड कितना आएगा? दो हजार, तो रिपेयर का खर्चा दो हजार। ड्राइवर वेजेस पेड अमाउंट बीस हजार रुपए पर ईयर, तो ड्राइवर का salary. Calculate applicable rate per hour to be use reflect in the full operating cost दो हज़ार सोलह में truck operating the service department, telephone company के अंदर ट्रक को डिपार्टमेंट दे दिया। वैसे इसको ट्रक ना बोल के ये कोई ओला ओला कैब वैब बोल देते तो इस पर ज़्यादा सूटेबल होता। बाकी है तो क्या कर सकते हैं, पहले यहां तक देखिए, आपको कोई दिक्कत है तो कोई दिक्कत पढ़ें आगे चलें। चलिए अब जो हम सोच रहे थे, क्या सोच रहे थे सर? देख रखा है cost insurance rate pertaining garage, एक गराज का खर्चा है। चलिए ठीक है भाई साहब। The trucks belonging to the service department one quarter, trucks जितने भी ट्रक्स हैं यानी बहुत सारे ट्रक्स हैं वो ये जाता है। Foreman of the garage, garage का जा रहा है कितना, चौसठ सौ रुपए। और his time devote to the truck, अभी भी ये ट्रक्स के ऊपर टाइम डिवोट कर रहा है, यानी ये आठ ट्रक की बात कर रहा है अभी भी। Heating and lighting cost garage, पूरे गराज के अंदर जा रहा है तो सारे वहीं पे होंगे। Other running and expense amount अड़तालीस सौ रुपए फॉर द एट ट्रक, आठ ट्रक का ये खर्चा है इन द सर्विस डिपार्टमेंट। ठीक है भाई साहब, ये आठ ट्रक का खर्चा है। आगे कहता है जो ट्रक्स है ऑपरेट करते हैं पचास आवर इन अ वीक, यानी सभी ट्रक्स को मिला के कर रहे हैं। यहाँ पे ट्रक नहीं है तो एक अजम्पशन ले सकते हो भैया सभी के बारे में बात कर रहा है तो ये भी आठ के बारे में ही बात कर रहा है, तो ये जो आवरली भी आएंगे वो किस पे आएंगे, हमारे आठ की ही चर्चा।
ये रनिंग एक्सपेंस को भी हम वन बाई एट ही करेंगे।
हाँ मैं वही चीज, मैं उसी पे आ रहा हूं, उसी पे आ रहा हूं, उसी पे आ रहा हूं। स्क्रैप वैल्यू भी दे रखा है, तो ये जो कह रहा है कॉस्ट ऑफ ट्रक, अब यहां पे बात करें ना तो एक दिक्कत वाली बात है, कॉस्ट ऑफ ट्रक बात कर रहा है चार हजार एंड स्क्रैप, तो एक ट्रक का कॉस्ट है ये, ठीक है ना, एक ट्रक का कॉस्ट है और चार सौ लाइफ उसके हिसाब से दे रखा है operating hour. The estimated repair over the life of truck expected to, अब फिर से यहां पे एक ट्रक का दे देता है ये दो हजार। ड्राइवर्स वेजेस पेड अमाउंट, तो यहां पे ना पूरा मैसअप हो गया, कुछ चीज क्या कुछ चीज क्या, हम सिंपल सा अजम्पशन एक ले लेंगे, ठीक है, कि हमें सारी जानकारी एक ट्रक की गिवन है।
बस एक अजम्पशन लेना है कि सारी information, all information related to one truck. दूसरा नोट, अब जो यहाँ पे ये नुकसान हुआ है ना, ये वाला नुकसान, अब ये नॉर्मल भी हो सकता है, एबनॉर्मल भी हो सकता है। दो तरीके के लॉस होते हैं, एक होता है नॉर्मल लॉस, एक होता है एबनॉर्मल लॉस। नॉर्मल लॉस होता तो माइनस किया जाता है, एबनॉर्मल लॉस कभी माइनस नहीं किया जाता, क्योंकि एबनॉर्मल लॉस तो हमारा कॉस्ट को इफेक्ट ही नहीं करता कभी भी। आपने प्रोसेस अकाउंट में देखा होगा ये चीजें। तो इस केस के अंदर अगर ये स्ट्राइक वगैरह क्या होता है, एबनॉर्मल होता है, कौन सा लॉस होता है? तो अगर मैं बात करूं ना इफेक्टिव आवर की, तो ये 2500 घंटे माने जाएंगे जिसमें काम चला है, करेक्ट। एबनॉर्मल लॉस होगा तो माइनस करने की कोई जरूरत नहीं, अगर नॉर्मल लॉस होता तो, तो हम माइनस करके फिर निकालते, ठीक है। 2500 घंटे काम चला है। एक अजम्पशन मैंने क्या लिखा, जितनी भी इंफॉर्मेशन, जितनी भी जानकारी दे रखी है, सभी के सभी कितने की दे रखी है, सिंगल वन ट्रक का, क्योंकि आप ट्रक्स ट्रक के अंदर फिर घूम जाओगे बीच में, एग्जामिनर या तो हो सकता है क्या देना चाह रहा है, तो हम सारी जानकारी। अब यहां से क्लियरिटी हो जाएगी कि भैया सारी एक ट्रक की जानकारी थी और ये वाला पॉइंट जो था ये चिल्ला चिल्ला के कह रहा था 8 का था, तो इसलिए हमने इसको क्या कर दिया वन बाय एट। समझ में आई बात? देखिए सर, सर हीटिंग बुक में 1000 आवर है, क्या कह रहे हैं, हीटिंग बुक में 1000 आवर है, मेरे इसमें नहीं है। हीटिंग कहाँ पे है इसमें? 3000 है ये तो। गुनगुन क्या कह रहे हो सर, इसमें बोला है कि 1 क्वार्टर ऑफ ट्रक गराज, हाँ क्या ले रखा है, मैंने अभी डिवाइड नहीं किया क्या? अच्छा मंथली क्यों, एक मिनट, हीटिंग लाइटिंग, अरे ठीक है मैं समझ गया क्या कह रहे हो, समझ गया समझ गया समझ गया, मैं बता देता हूँ बता देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। पहले यहां तक देखिए, हीटिंग लाइटिंग को छोड़िए, पहले यहां तक देखिए।
चलिए समझा देते हैं। अब बच्चों के दो क्वेरी हैं इसमें, मैं एक बार इसको मिटा दूं, क्लीन कर दूं। सर दो क्वेरी हैं, इस दोनों क्वेरी को सॉर्ट आउट करके बस आंसर निकाल देते हैं। पहला क्वेश्चन है, यहां पे कहता है कि कॉस्ट ऑफ रेंट, जो रेंट लगेगा या इंश्योरेंस होगा, इंश्योरेंस रेट्स, गराज जो है ना पार्टेनिंग होगा एक बटा तीन हिस्सा में। जो गराज का एरिया है ना वो पार्टेनिंग कितने हिस्से में हो रहा है, एक बटा तीन to allocated to the service department. Service department में वन बटा तीन हिस्सा चला जाएगा। आगे क्या कहता है लाइन में, कहता है the truck belonging to the service department, आपका represent one quarter of the truck handled by the garage. और गराज का जो है ना कहता है कि जब truck belonging to the service department, service department से बिलोंग करता है, वन क्वार्टर ट्रक। अब यहां पे कहता है कि फोरमैन की सैलरी है चौसठ, यानी अगर हम एरिया की बात करें, इसके चार हिस्से हैं, यहां पे ट्रक है, यानी एरिया के हिसाब से देखा जाए तो हमारा ट्रक का एरिया जो है वन फोर्थ जा रहा है। और हम अगर लाइटिंग की बात करें और अदर एक्सपेंस की बात करें तो वो कितना ले रहा है, वन बाय थर्ड है। मैं दोबारा बताता हूं, एक मिनट रुको, इसको हटा देते हैं। वन बाय थर्ड ले रहा है ये, थोड़ा सा मैं दोबारा पढ़ देता हूं। यहां क्या कहता है कि पार्टेनिंग द गराज वॉज, गराज को पार्ट कर दिया गया जिसका किराया आया था इक्कीस हजार और एक बटा तीन एलोकेटेड सर्विस डिपार्टमेंट। इधर कहता है truck belongs to the service department, भाई ठीक है भाई ट्रक सर्विस डिपार्टमेंट से है, represent one quarter of the truck handle by the garage, और गराज जो है वो एक बटा चार पार्ट ही हमारा इसका क्या कर पा रहा है, हैंडल कर पा रहा है। कितना कर पा रहा है, एक बटा चार। पहले ये दोनों लाइन को एक बार आप भी पढ़िए, फिर मैं इसको प्रपोर्शनेट करूंगा।
एक अजम्पशन मैं लिख देता हूं, काफी बच्चे सवाल पूछे जा रहे हैं, मैं अजम्पशन लिखता हूं, रुको। Assume all expense are given, all expense are given for one truck, that's it. सारे खर्चे गिवन है हमें एक ट्रक के। कुछ बच्चों का कहना है सर लाइटिंग आठ के लिए है या कितने के लिए लोगे सर, कैसे करोगे इसको, तो मैंने बता दिया, ठीक है। चलिए ये अजम्पशन ले लिया। अब पहले देख लीजिए, तो रेंट को मैंने क्या करा, वन बाय थर्ड एरिया कर दिया। फोरमैन का सैलरी था, क्योंकि ये रिलेटेड था, ये वाला एडजस्टमेंट जो रिलेटेड है वो इससे रिलेटेड है कि फोरमैन का सैलरी वन बाय फोर कर दिया। अब हीटिंग एंड लाइटिंग जो दे रखा है तीन हजार रुपये दे रखा है, ये पूरे गराज का दे रखा है। तो लाइटिंग का एरिया कितना पार्ट होगा, यहाँ पे एक क्वेश्चन मार्क लग जाता है। तो सर यहाँ पे ये भी देखो पॉसिबिलिटी है कि लाइटिंग का पार्ट जो है वो जो है वन बाय थर्ड बोल रहा है एलोकेट होगा सर्विस डिपार्टमेंट में, तो सिर्फ इसका वन बाय थर्ड चला जाएगा सर्विस डिपार्टमेंट में। ये भी हो सकता है कि गराज जो है वो सिर्फ सर्विस डिपार्टमेंट का एक बटा चार हिस्सा हैंडल कर रहा है, तो एक बटा चार भी जा सकता है, दोनों चीजें पॉसिबल है। यहाँ पे नोट देना पड़ेगा कि आपने लाइटिंग को किस बेसिस पे प्रपोर्शनेट किया है, आपने पॉइंट नंबर वन के बेसिस पे प्रपोर्शनेट किया है या दो के बेसिस पे प्रपोर्शनेट किया है, इसके लिए भी आपको नोट देना पड़ेगा। तो मेरे सवाल के हिसाब से जो बुक में कर रखा है आपका मैं वही कर देता हूं। बुक में क्या करा हुआ है, उन्होंने पॉइंट नंबर वन के हिसाब से प्रपोर्शनेट कर दिया है, दैट इज आपका एक हजार आ गया। आप एक बटा चार भी करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, क्लियरिटी नहीं है ना। इसने बोला भैया लाइट का खर्चा तीन हजार गराज का है, ऊपर बोलता है गराज का एरिया वन बाई थर्ड है, यहां बोलता है कि जो ट्रक बिलोंग करेगा वन बाई फोर्थ करेगा गराज का एरिया, तो दोनों थोड़ा कॉन्ट्राडिक्ट हो गया। तो मैं पहले वाले से कर दूं चाहे इससे कर दूं, मैंने इससे ज्यादा प्रायोरिटी पे बुक में क्यों करा हुआ है, क्योंकि रेंट और लाइट वगैरह सब एक जैसा ही है, उसको वन थर्ड बोला हुआ है तो इसलिए हमने इसको वन थर्ड कर दिया। दूसरा आ जाते हैं रनिंग एक्सपेंस, तो खुद ही कह रखा था आठ ट्रक का था, मैंने डिवाइडेड बाय आठ कर दिया। अब रिपेयर का खर्चा, रिपेयर का कहां गया, रिपेयर कहता है the estimated repair over the life of truck expected 2000। अब ये बात ध्यान रखिएगा, जो ये 2000 रुपए का खर्चा है ना, ये एक का नहीं है, पूरे ट्रक के लाइफ का है। ये पूरे ट्रक का लाइफ का खर्चा 2000 है। क्लियर? ड्राइवर की सैलरी डाल दिया, हाँ ड्राइवर की सैलरी 20,000 है, ज्यादा नहीं है, तो सारे खर्चे हजार में, ये 20,000 कैसे है? बीस ही हजार दे रखे हैं। चलो चलिए, रह गया डेप्रीशिएशन। डेप्रीशिएशन कैसे निकालोगे सर? 4000 माइनस 400, क्योंकि एक ट्रक मान रहे हैं हम, डिवाइडेड बाय 10,000, और ये भी डिवाइडेड बाय 10,000, और हमें किस पे काम करना है? 2500 पे। हमें काम किस पे करना है? 2500 पे। निकालिए इसका खर्चा, 500, 900। अब भैया फटाफट से एक्सपेंस को टोटल कर दीजिए, उनतीस हजार छह सौ, छः पाँच ग्यारह नौ, दो हजार। अब कहाँ निकाले इसको? इसको क्वेश्चन को छोटा कर दिया जाए, है ना। अरे क्वेश्चन को छोटा कर दिया जाए तो पर आवर उनतीस छः सौ प्लस दो हजार, इकतीस डिवाइडेड बाई पच्चीस सौ, बारह पॉइंट, ये आ गया हमारा आंसर। सर 2500 कैसे आया? आपको आवर दे रखा था यहाँ पे, बोला गया था कि भाई 50 घंटे काम चलेंगे 52 हफ्ते तक, तो आपने निकाला 2600। बोला रिपेयर वगैरह में नुकसान हो जाएगा 100 का, आपका आ गया 2500। बोला स्ट्राइक के बाद भी 100, 2 हफ्ते का नुकसान होगा, दैट इज आपका 100 था, इसको हमने मान लिया एबनॉर्मल है। अगर रोजाना ऐसा स्ट्राइक चलता ही रहता है फैक्ट्री का, तो ऐसा काम ही है भाई, तो वो नॉर्मल हो जाएगा, फिर माइनस कर देंगे। आपको नोट देना पड़ेगा उसके लिए भी। यस, स्ट्राइक को हमने एबनॉर्मल माना है, एबनॉर्मल माइनस नहीं होगा और नॉर्मल माइनस होता है।
बच्चे का कहना है कि सर अब आपकी इच्छा है, उसने ये कहा ट्रक का आवर निकालिए, मैंने ऐसे निकाल दिया। अब आप बोल रहे हो सर इसका टोटल कॉस्ट क्यों निकाल रहे हो? भैया टोटल कॉस्ट निकाल के मैंने टोटल से डिवाइड कर दिया। आपको लगता है पर आवर निकालना है तो हर किसी को पच्चीस सौ पच्चीस सौ से एक कॉलम बना के डिवाइड करके चलिए और लास्ट में ऐड कर दीजिए, फर्क कुछ नहीं पड़ता, बात वही है। क्योंकि पर आवर निकालोगे जब तक टोटल कॉस्ट नहीं पता चलेगा तो उसको पर कैसे निकालोगे, आवरली तो पता चल गया टोटल कॉस्ट। तो हमारा जो चैप्टर चल रहा था वो चल रहा था क्या सर? वो चल रहा था sir service costing. Service costing में हमने क्या देखा कि यहाँ पे हम किसी भी कार का, मोटर व्हीकल का service costing निकालेंगे कि पर पैसेंजर किलोमीटर कितना चलेगा, और एक और टॉपिक आएगा पर कमर्शियल टन किलोमीटर कितना चलने वाला है। तो अभी हमारा टॉपिक चल रहा है पैसेंजर किलोमीटर, जिसमें दो सवाल दिया था, एक सवाल के अंदर अजम्पशन वगैरह लेके करा था। अब आ जाइए सर अगले सवाल पे चलते हैं। एक ये सवाल है, इसको देखेंगे हम। ये भी इनफैक्ट एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है ना। बच्चे कह रहे हैं सर मशीन आवर रेट गंदा चैप्टर है। अब देखो कोई बात नहीं, अब उसे करना तो पड़ेगा। देखो बस पंद्रह बीस दिन और उसको देख लो। चलिए सर क्वेश्चन सबसे पहले स्टैंडिंग चार्ज, स्टैंडिंग चार्ज, इसके बाद रनिंग चार्ज, रनिंग चार्ज। चलिए साहब क्वेश्चन पढ़ लेते हैं एक बार पहले। क्वेश्चन हर किसी को विजुअल होगा। कहता है Varun limited running a base between Delhi to Alwar, यानी भाई साहब ये दिल्ली से अलवर आना जाना कर रहा है, कवरिंग डिस्टेंस हंड्रेड किलोमीटर, और यहाँ से यहाँ तक का सौ किलोमीटर की दूरी है।
The sitting capacity of each bus 40 passenger, और जो बस है इस बस के अंदर पैसेंजर की अगर बात करें जो बैठेंगे वो कितने, 40 पैसेंजर बैठे जा सकते हैं इस बस में। The following particular obtain books of account for the month October, एक महीने का डिटेल दे रखा है तो महीने के हिसाब से लेके चलेंगे हम। कहता है wages of driver, driver and conductor आपको गिवन है 9600 एक महीने का, सैलरी स्टाफ का 3000 रुपए, ऑनोरोनियम अकाउंटेंट, ऑनोरोनियम का मतलब हो गया सर्विस जो देता है उनको सैलरी वगैरह दिया जा रहा है, ये भी खर्चा है सर। इसके बाद डीजल ऑयल सोलह हजार रुपए, कितना आसान सवाल है। रिपेयर मेंटेनेंस सब कुछ सीधा सीधा, रोड टैक्स इंश्योरेंस डेप्रीसिएशन भी निकाल के दे दिया, इंटरेस्ट भी निकाल के दे दिया। सर क्यों करा रहे हो फिर ये? कहता है actual passenger carried 75% sitting capacity. भैया बोलता है कि भैया कुछ भी कर लो इसमें ना 75% कैपेसिटी पे ही जाएगा, इसका मतलब 40 का 75% निकालोगे तो व्हाटएवर आएगा, जैसे कि हम 40 का निकाल लें 75% तो ये 30 पैसेंजर ही हम लेके चल पा रहे हैं, ठीक है ना। तो पैसेंजर किलोमीटर कैसे निकालना है देख लेंगे। ऑल बसेस रन 30 डेज, सभी बस 30 दिन रन रहे हैं। ईच बस मेड ऑल बसेस, कितने बस है भाई? 4 बस है, पहली बात। और the following particular obtain the books of account month, wages of drivers conductor, salary staff का दे रखा है हमें, ऑनोरोनियम अकाउंटेंट का, डीजल ऑयल, अब देखिए फिर से कंफ्यूज कर दिया यहाँ पे थोड़ा सा, चलिए कोई बात नहीं। कहता है made one round trip day, एक राउंड ट्रिप डे का मतलब हो गया भैया ये 200 किलोमीटर चलेगा, 200 किलोमीटर चलने वाला है, ठीक है सर। फाइंड आउट, और 200 किलोमीटर के चलने के बाद find out the fare company should charge passenger kilometre, want to profit taking time. अब सवाल मेरा बस यही कराना था यहाँ पे कि जो होता है ना टेकिंग टाइम, टेकिंग का मतलब होता है सेल्स, यहाँ पे टे-, टेकिंग का मतलब समझिए आप सेल्स से, तो जो प्रॉफिट लेगा ना वो सेल्स के ऊपर कितना लेने वाला है, 20%। मैं मेन मेन चीजें सारी डाल देता हूं, जो इंफॉर्मेशन गिवन है उस इंफॉर्मेशन के हिसाब से करेंगे। सबसे पहले फिक्स चार्ज में वेजेस, फिक्स चार्ज में सर वेजेस पहले लिख लेते हैं, और ये तय करना है इस सवाल में कि भैया ये रनिंग 4 बसेस है तो ये वेजेस जो दे रहा है वो कितने का दे रहा है। The following particulars are obtained from its books for month, इसके मंथ का है wages of drivers and conductors, यानी बहुत सारे ड्राइवर भी हैं और बहुत सारे कंडक्टर हैं। सैलरीज, बहुत सारे स्टाफ भी हैं जिनकी सैलरी दी जा रही है। ऑनोरेरियम तो एक होगा, डीजल एंड ऑयल कुछ नहीं पता, repair and maintenance, road tax and insurance, depreciation interest and other charges, तो भैया पता नहीं चल रहा तो अजम्पशन लेना पड़ेगा आपको। सिर्फ यहां से पता चल रहा है कि ये जो खर्चे हैं ये शायद 4 बसेस का है।
ठीक है, और नीचे कहीं भी नहीं पता चल रहा है कि आपको कितने बसेस का है। तो चलिए पहले लिख लेते हैं। वेजेस कितने का है सर? वेजेस है 90, वेजेस के बाद सैलरी कितने? 3000। इसके बाद ओनोरोनियम, ओनोरोनियम सर, ओनोरोनियम सर्विस का होता है, अकाउंटेंट कितने? डीजल, डीजल, रोड टैक्स, अच्छा रिपेयर रह गया, रिपेयर, रोड टैक्स, डेप्रीशिएशन 10,000, इंटरेस्ट 8,000, इंटरेस्ट 8,000। आ जाइए, कहता है 75% कैपेसिटी निकालते हैं, यानी बस एक बार जाएगा एक बार आएगा, तो इसका जो डिस्टेंस है दिल्ली से लेके यहाँ तक 100 किलोमीटर है, ये जाने का डिस्टेंस है, और फिर इधर से आने का भी डिस्टेंस अगर हम काउंट करेंगे तो आने का भी 100 किलोमीटर, इसका मतलब एक बस जो है वो 100 किलोमीटर चलने वाला है, और सॉरी 200, 100 आना इंटू में 2, यानी 200 किलोमीटर चलेगा। पहले तो ये क्लियर करिए कि बस एक बस, वन बस कितने किलोमीटर चलेगा? 200 किलोमीटर। कितने बस हैं? 4। अजम्पशन ले रहे हैं कि ये सारा खर्चा हमारे 4 बसेस का गिवन होगा, तो 4 हो गया और मल्टीप्लाई बाय, अब हमारा पैसेंजर देखेंगे महीने कितने होंगे, ये एक दिन का था, कहता है हर एक bus made one round trip per day, एक ही ट्रिप चलेगा। तो ये हो गया सर, ये क्या हो गया सर, ये हो गया हमारा किलोमीटर चारों बस का, और ये हो गया 30 दिन में, और पैसेंजर कितने चलेंगे सर, 30। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, हमारा आ जाएगा पैसेंजर किलोमीटर, आ जाएगा पैसेंजर किलोमीटर 7 लाख, बहुत ज्यादा आ गया ये तो, 7,20,000। चलो कोई नहीं, ज्यादा नहीं आ गया, मतलब कि अमाउंट और ये अमाउंट छोटे छोटे हैं, ये अमाउंट बड़े हैं, तो कई बार लगता है। एनीवेज यहाँ टोटल निकाल लेते हैं, टोटल ए नाइन्टी सिक्स हंड्रेड, अट्ठाईस हजार। एक बार बुक में ये चेक कर लीजिए कहीं इसमें कोई एरर तो नहीं है, क्योंकि बुक का ही क्वेश्चन है आपका ये। बुक में ये आ गया हमारा उनतीस छः सौ। दिखाओ ये, दिखाओ दिखाओ ये उनतीस छः सौ होगा ये भी। चलो ठीक है, उनतीस छः सौ। पहले यहां तक देखिए आप, ठीक है। अब मुद्दे की बात है सर, बीस परसेंट प्रॉफिट कमाएगा और आपको बताना है कि कहता है find out the company should charge per passenger kilometre. Charge करने का मतलब पैसेंजर से कितना लोगे, तो पैसेंजर से कभी कॉस्ट नहीं लिया जाता, पैसेंजर से प्रॉफिट को जोड़ कर कर लिया जाएगा। अब हमारा अगर टोटल कॉस्ट देखें, मैं इसे थोड़ा सा हटा देता हूं यहां से। अगर हमारा टोटल कॉस्ट देखें सवाल में, बताइए कितना है टोटल कॉस्ट। अगर मैं टोटल कॉस्ट कर दूं तो सर टोटल कॉस्ट क्या होगा, A plus B that is हो जाएगा हमारा अट्ठाईस हजार और प्लस उनतीस छह सौ, सत्तावन हजार छह सौ। अब इसके ऊपर बीस परसेंट जो कमीशन की बात कर रहे हैं ना, वो इसके ऊपर बीस परसेंट नहीं बोल रहा, वो किस पे बोल रहा है, सेल पे। तो ये हमारा क्या टोटल कॉस्ट है, ये ये क्या है हमारा कॉस्ट है। तो कॉस्ट के बाद सेलिंग कैसे निकालते हैं, सिंपल सा फॉर्मूला होता है, सेल्स जो होता है हमारा, सेल्स इज इक्वल टू क्या होता है हमारा, कॉस्ट प्लस में प्रॉफिट, यही होता है सेल्स। तो सेल्स हमें पता नहीं है और कॉस्ट हमें पता है, कितना कॉस्ट है हमें सर, कॉस्ट हमारा है अट्ठाईस सॉरी सत्तावन हजार, सत्तावन हजार छह सौ। सेल्स नहीं पता तो लेट एक्स कर लिया, प्रॉफिट सेल्स के ऊपर बीस परसेंट है तो प्लस एक्स बाय फाइव आ जाएगा। सर एक्स बाय फाइव कैसे आया, अगर आप निकालते हो एक्स को गुणा कर दो, सेल्स का बीस परसेंट, बीस बटे सौ, तो यही बन के आएगा। अब एक्स की वैल्यू जब आप सॉल्व करते हैं तो क्या आता है देखते हैं। एक्स एक्स को एक साइड ले जाएंगे हम, एक्स एक्स को एक साइड ले जाएंगे हम, चलिए सत्तावन छह सौ और ये कितना आ जाएगा हमारा फोर एक्स डिवाइडेड बाय फाइव और सत्तावन छह सौ। तो आपने बता दिया सर एक्स का वैल्यू क्या आ गया, बहत्तर हजार आ गया हमारा किसका वैल्यू, एक्स का। अब एक्स क्या निकला है हमारा, सेल्स निकला है, तो वेरी सिंपल, पैसेंजर Per kilometre is equal to sales आ गया हमारा बहत्तर हजार और किलोमीटर आ जाएगा सात लाख बीस हजार, तो बहत्तर हजार सात लाख बीस हजार दैट इज हमारा आ गया जीरो पॉइंट वन। एक पैसेंजर से एक किलोमीटर का दस पैसे वसूल लेने चाहिए। जीरो पॉइंट वन का मतलब क्या हो गया, दस पैसे। कोई दिक्कत बताइए, कोई दिक्कत है? इस वाले क्वेश्चन में हमने क्या सीखा, टेकिंग का मतलब क्या है, टेकिंग का मतलब क्या है, सेल्स है। वर्किंग नोट भी समझा, सम, समझाना, समझा, वर्किंग नोट दोबारा बना देते हैं, ये लो भाई नहीं समझ में आया तो अगले पेज पे कर देते हैं वर्किंग नोट। वर्किंग नोट देख लीजिए आप, ये डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस दिल्ली का था, अलवर का था। भैया जाएंगे जाएंगे सौ किलोमीटर जाएंगे, भैया आएंगे आएंगे सौ किलोमीटर आएंगे, तो एक बार जाने आने का एक बस का, एक बस का हो गया हमारा सौ किलोमीटर जाना और प्लस सौ किलोमीटर आना, यानी दो सौ किलोमीटर का ट्रिप है। हमारे पास चार बस है, तो एक दिन में हम आठ सौ किलोमीटर की दूरी तय करेंगे और तीसों दिन तय करना है, और हमारे पैसेंजर तीस जाएगा बैठ के, तो टोटल हो गया हमारा सात लाख बीस हजार। इसका मैंने फॉर्मूला आपको बताया था स्टार्टिंग में, फॉर्मूला कह लो कुछ भी कह लो। कहाँ गया भाई साहब, कहाँ गया, ये रहा। टोटल पैसेंजर किलोमीटर कैसे आएगा, total kilometre number of passenger, number of passenger जो कि एक्चुअल सिटिंग है, ऐसा नहीं कि कैपेसिटी ले लोगे। वहां पे बोल रहा था पिछहत्तर परसेंट, तो सर एक बच्चे को ये भी दिक्कत हो सकती है मे बी कि पिछहत्तर परसेंट कैसे आया सर, ये तीस कैसे आया, तीस आया, ये पैसेंजर है, पैसेंजर है सर, कैसे आया, क्योंकि चालीस पैसेंजर बैठ सकते थे, इसका सेवेंटी फाइव परसेंट निकालोगे तो सेवेंटी फाइव परसेंट आएगा तीस, जो कि मैंने यहां पे लिया है। और ये क्या है, ये दिन है, ये क्या है सर, ये डेज है, और ये क्या है सर, किलोमीटर है एक दिन का। तो इस तरीके से हमारा आ गया। चलिए देखिए सर, डी टू डे तो दो सौ किलोमीटर कैसे आया, सौ किलोमीटर जाना सौ किलोमीटर आना, राउंड ट्रिप का। और जितने भी बच्चों की फर्स्ट क्लास है, मैं कहना चाहूंगा कि वो कॉस्ट शीट स्टार्ट कर दें, कॉस्ट शीट करें, और उनके लिए मैंने बताया हुआ है कैसे करना है नहीं करना है। स्टडी प्लान में एप्लीकेशन वाले बच्चों के लिए मैं अलग से बना के डाल दूंगा, और एक आज अनाउंसमेंट भी करेंगे लास्ट में आप लोगों के डाउट के लिए। चलें अगले क्वेश्चन पे, चले अगले क्वेश्चन पे बताइए। सर मुझे लगता है ये क्वेश्चन तो बनता है आना, ये क्वेश्चन तो सर बनता है आना।
मतलब सर ये ऐसा क्वेश्चन पेपर में आ सकता है? जी हाँ। चलिए देखिए सवाल को समझते हैं पहले फॉर्मेट। अरे ये लाइन क्यों भेज दी, शिट। चलिए सर करें सवाल। पहले क्या आएगा सर? रनिंग चार्ज, फिर स्टैंडिंग चार्ज, क्या? ओहो उल्टा हो गया ये तो। चलो दिमाग में बहुत सारी बातें चलती रहती है और सबसे ज़्यादा टेंशन डाउट के हैं मुझे बच्चों के। रिवीजन। चलिए हाँ जी, कहता है प्रकाश ट्रांसपोर्ट कंपनी है, हैज बीन गिवन रूट 20 किलोमीटर। इसका कहने का मतलब है आने जाना जो प्रकाश किलोमीटर का है इसका डिस्टेंस है 20 किलोमीटर का, मतलब जो भी रूट है। लॉन्ग टू रन बस, और इस पे चलता है ये। The bus cost company sum of rupees पचास हजार, इसकी कॉस्टिंग पचास हजार है और उसका इंश्योरेंस तीन परसेंट चला जाता है। तो मैं सबसे पहले इंश्योरेंस ही लिख दूं भाई साहब, मैं साथ के साथ पढ़ता जा रहा हूं और लिखता जा रहा हूं। इंश्योरेंस तो पचास हजार का तीन परसेंट। अब ये देखेंगे खर्चा एक साल का है तो एक साल का हो जाएगा, एक महीने का है तो एक बटा बारह करना पड़ेगा, वहां पर एनम गिवन है। ये सवाल में ध्यान देने वाली बात है। And annual taxes will be एक हजार, एनुअल टैक्सेस भी दे रहा है आपको एक हजार।
तो टैक्स चलिए पढ़ ही लेते हैं, नहीं तो। गैराज का रेंट है सौ रुपए महीने का, एनुअल रिपेयर का खर्चा है हजार रुपए। बस इज लाइकली टू ला, कहता है bus is likely to last for five year, and bus का जो लाइफ दे रखा है लास्ट फॉर फाइव ईयर, नहीं पिछले पांच सालों का बताता है, कहता है हजार पांच सालों में ये खर्चा रेगुलर आ रहा है। द ड्राइवर सैलरी डेढ़ सौ रुपये महीने का, conductor salary hundred per month, हर महीने का कंडक्टर का सैलरी है। अब कंडक्टर तो समझ में आता है ना, जो टिकट काटते हैं, काटते हैं वो कंडक्टर होता है, और जो बस चलाता है वो ड्राइवर होता है। एडिशनल दस परसेंट टेकिंग कमीशन, भाई साहब ये लाइन, इस लाइन को तो हाईलाइट कर देते हैं, ये लाइन, अरे ये लाइन क्या कह रहा है, ये लाइन कह रहा है कि एडिशनल टेन परसेंट कमीशन, और यहां पे देखो टेकिंग, सर टेकिंग का मतलब तो सेल्स होता है, यानी सेल्स के ऊपर कमीशन मांग रहा है ये, to be share to the driver, यानी साहब हम ड्राइवर को कमीशन शेयर करने वाले हैं, ड्राइवर को, एंड कंडक्टर इक्वली, ड्राइवर और कंडक्टर को दोनों को बराबर बराबर मिल जाएगा। Cost of stationery will be पचास रुपए पर महीने का आएगा। मैनेजर कम अकाउंटेंट की सैलरी तीन सौ पचास पर महीने का आएगा। पेट्रोल एंड डीजल पच्चीस सौ किलोमीटर चलेगा तो पच्चीस रुपए का खर्चा आएगा। और the bus make three round trip every year, तो तीन ट्रिप मारेगा, तीन ट्रिप का मतलब जाना आना एक बार का हो जाएगा हमारा चालीस किलोमीटर और तीन बार का हो जाएगा हमारा एक सौ बीस किलोमीटर एक दिन में दूरी तय करने वाला है। एवरेज पैसेंजर चालीस है ईच ट्रिप में। Assume fifteen percent profit of taking, यानी इस पे भी फिफ्टीन परसेंट का प्रॉफिट सेल्स पे है। Calculate bus fare to be charge from each passenger, this will be run on the average पच्चीस डे इन अ मंथ, यानी महीने के हिसाब से निकाल रहा है और ये खर्चे एनुअल था तो पच्चीस डे इन अ मंथ मतलब अब हमें करना पड़ेगा एक बटे बारह, अब करना पड़ेगा। सवाल बड़ा आसान है, सवाल बड़ा आसान है। चलिए सर इंश्योरेंस सबसे पहले ऊपर पढ़ते जाते हैं और बढ़ते जाते हैं। इंश्योरेंस के बाद एनुअल टैक्सेस दे रखा है आपको एक हजार रुपए, टैक्स दे दिया सर एक हजार, एनुअल है ये, तो एक बटा बारह। इसके बाद आगे क्या कहता है एनुअल टैक्सेस के बाद, गैराज रेंट सौ रुपए पर मंथ, तो साहब रेंट ये तो सौ ही आ जाएगा। इसके बाद गैराज रेंट के बाद बोलते हैं एनुअल रिपेयर हजार रुपए, तो रिपेयर आ गया हजार डिवाइडेड बाय वन बाय ट्वेल्व। अब रिपेयर के बाद कहां पहुंच गए हो सर, मुझे दिख नहीं रहा, तो ये रहा annual repair. Bus likely to last five year, मतलब पांच साल है। द ड्राइवर सैलरी डेढ़ सौ रुपए हर महीने का, तो ड्राइवर एक सौ पचास महीने का ही निकाल रहे हैं, ये पर मंथ ही चल रहा है डेटा सर, महीने का निकाल रहे हैं। इसके बाद कहता है कंडक्टर सैलरी सौ रुपए महीने का, सौ रुपए महीने का साहब, कंडक्टर सैलरी सौ रुपए महीने का। Cost of stationery will be पचास रुपए महीने का, तो स्टेशनरी का खर्चा पचास रुपए महीने का। इसके बाद कहता है मैनेजर कम अकाउंटेंट साढ़े तीन सौ रुपए महीने का, मैनेजर सैलरी साढ़े तीन सौ रुपए महीने का। चलिए इसके बाद क्या कहता है, मैनेजर का सैलरी साढ़े तीन सौ रुपए महीने का, ये भी हो गया। कहता है पेट्रोल जाएगा हमारा पच्चीस पर हंड्रेड किलोमीटर, यानी जैसे ही सौ किलोमीटर चलेगा पच्चीस, तो पहले टोटल किलोमीटर तो देख ले भाई साहब, पच्चीस दिन, एक दिन में एक सौ बीस किलोमीटर, तो भाई साहब पच्चीस दिन में कितने होंगे, पच्चीस दिन में कितने किलोमीटर चल जाएगा ये, तो एक सौ बीस इंटू में पच्चीस, तीन हजार किलोमीटर चलेगा। कहता है सौ किलोमीटर के पच्चीस जाएँगे, तो पेट्रोल सर तीन हजार अगर डिवाइड सौ कर दें तो हमें पता चल जाएगा कि सौ किलोमीटर, तो तीन हजार, तो तीस, तीन हजार डिवाइडेड बाय सौ यहाँ कर देते हैं, इनटू में कितने लगेंगे पच्चीस रुपए, तो ये निकल के आएगा तीन हजार डिवाइडेड सौ इंटू में पच्चीस, यानी सात सौ पचास रुपए का पेट्रोल लग जाएगा एक महीने का, सात सौ पचास। इसको मैं एक बार समझा भी देता हूं सर ये कैसे आया। मैंने कहा आप दो किलोमीटर जाओगे तो आपके दस रुपए खर्च होंगे, तो आप मुझे बताओ छह किलोमीटर जाओगे तो कितने खर्च होंगे, तीस होंगे। नॉर्मली मैंने बता दिया। अब ये पता है कैसे निकला, छह किलोमीटर डिवाइडेड बाय आपका दो किलोमीटर और इनटू में आपका दस, यानी छह kilometre total kilometre divided by दो किलोमीटर के कितने लगेंगे, तो डिवाइड करके इनटू एक किलोमीटर के कितने चार्जेस है वो, तो सेम टोटल ये जाएगा, और सौ किलोमीटर के कितने लगेंगे पच्चीस, तो वही तो करा है मैंने यहाँ पे, वही तो मैंने यहाँ पे कर दिया है, और कोई इसमें चेंजेस नहीं है सर। चलिए अब आगे क्या है, कहते हैं कमीशन तो दे नहीं सकते अभी फिलहाल। The bus make round trip three, ठीक है, चालीस पैसेंजर चलेगा, तो पैसेंजर किलोमीटर अगर हम निकालें यहाँ, पैसेंजर किलोमीटर, पैसेंजर किलोमीटर, तो सर तीन हजार और चालीस से मल्टीप्लाई कर दो तो तीन चार बारह, एक लाख बीस हजार किलोमीटर रहेगा।
कहता है assume 15% profit taking off, calculate fair. अब यहाँ पे मेन एक पॉइंट रह गया सर डेप्रीशिएशन का। तो डेप्रीशिएशन के बारे में क्या कहता है देख लेते हैं। कहता है the cost of company sum पचास हजार has been ensure three percent and annual tax and this garage rent and, and कहता है the bus likely to last for five year, मतलब पिछले पांच साल से यही चल रहा है, यहाँ डेप्रीशिएशन का कोई बात कह ही नहीं रहा। और आप यहाँ पे एक अजम्पशन लोगे, अगर डेप्रीशिएशन लेना है ना, अज्यूम लाइफ ऑफ बस जो दे रखा है कितने लोगे साहब, फाइव ईयर, तो पचास हजार को डिवाइड फाइव से करोगे तो कितना आ गया, दस हजार एक साल का। तो अब हमें डेप्रीशिएशन की बात कर रहे हैं, तो डेप्रीशिएशन का दस हजार डिवाइडेड बाय ट्वेल्व, सौ डिवाइडेड बाय ट्वेल्व, तो एट पॉइंट थ्री थ्री है, इतना कम, हाँ, दस हजार डिवाइडेड बाय ट्वेल्व, आठ सौ तैंतीस। मैं पॉइंट को ख़त्म कर रहा हूँ भाई साहब, ये हज़ार है ना, तो तिरासी पॉइंट आ जाएगा, तो मैं, मैं तिरासी ही ले लेता हूँ, पॉइंट ख़त्म कर रहा हूँ, कहीं चौरासी ले लूँगा, इसको चौरासी ले लेता हूँ। ये पचास हज़ार इंटू में थ्री परसेंट डिवाइडेड बाई ट्वेल्व, एक सौ पच्चीस रुपये। तो सर ये टोटल खर्चा और सर ये टोटल खर्चा, अभी ध्यान दीजिएगा, ये आ गया नौ सौ उनसठ, एक बार चेक कर लेते हैं, एक सौ पच्चीस, नाइन फाइव नाइन। और साहब ये जो खर्चा आएगा ना, ये पता है क्या खर्चा लेंगे हम, ध्यान दीजिएगा, यहाँ कमीशन भी तो लेना है, कमीशन भी तो लेना है, और कमीशन तो किसका पता चलेगा, सेल्स का। कमीशन किसका होगा, सेल्स का। तो सपोज करो मान लो कमीशन कितना रहा होगा, एक्स मान लो, ठीक है, एक्स, या आप एक काम करो सेल्स को ही एक्स मान लो ना, सेल्स को एक्स मान लो, लेट, लेट सेल्स, सेल्स को क्या मान लिया हमने, एक्स। तो कमीशन कितने परसेंट है, सेल्स का कितने परसेंट है, कितने परसेंट, दस परसेंट, तो ये एक्स बाई टेन होगा, ठीक है। तो आप चलिए एटी थ्री, सात सौ पचास, आठ सौ तैंतीस, सोलह सौ छियासठ प्लस एक्स बाय टेन, यानी यहाँ इक्वेशन देखा जाए तो कॉस्ट हमारा क्या होगा, sales is equal to cost plus में प्रॉफिट। मैं पीछे थोड़ा बड़ा बड़ा लेके चल रहा हूं, क्या होगा सर हमारा, सेल्स is equal to cost plus profit. Sir sales पीछे लेट किया एक्स, कॉस्ट क्या आया था सर? ये रहा कॉस्ट, टोटल कॉस्ट की बात करें, टोटल कॉस्ट नहीं निकाला ना, एक ये ए का पार्ट और प्लस बी का पार्ट, दोनों को जोड़ देंगे तो साहब टोटल कॉस्ट यहां दे देते हैं। Total cost is equal to A plus B. कितने आ रहे हैं ये दोनों को? नौ सौ उनसठ प्लस सोलह सौ छियासठ, नौ सौ उनसठ प्लस सोलह सौ छियासठ प्लस एक्स बाय टेन, तो नौ सौ उनसठ प्लस सोलह सौ छियासठ, ये छब्बीस सौ पच्चीस प्लस में X by ten, that is cost. तो कॉस्ट की जगह पे ये पुट कर लेते हैं, छब्बीस सौ पच्चीस प्लस में एक्स बाई टेन और प्लस प्रॉफिट। अब देखो कुछ बच्चे कहेंगे सर ये सारा ऐसे कितना हो रहा है, कुछ तो लिखा नहीं था सवाल में। मैं सवाल को भी समझाऊंगा, एक बार सॉल्यूशन कर लूं, फिर मैं सवाल को इसके आंसर दूसरे तरीके से भी निकालना सिखा दूंगा मैं। प्रॉफिट किसके ऊपर है? सेल्स के ऊपर। कितना था? पंद्रह परसेंट। तो क्या होगा हमारा एक्स पंद्रह परसेंट क्या होगा हमारा एक्स इंटू में पंद्रह या पंद्रह एक्स कर देते हैं, one point five x divided by ten, ठीक है। पंद्रह परसेंट ऐसे आ सकता है क्योंकि आप साहब एक्स इंटू में पंद्रह बटे सौ करिएगा तो एक जीरो को पॉइंट लगा दिया आपने और ये मैंने कर दिया। आप पॉइंट जीरो जीरो फाइव भी कर सकते हैं या सेम ही लिख सकते हैं। मैंने थोड़ा सा पॉइंट खत्म किया है यहाँ पे, ठीक है। अब इसको सॉल्व करिए, एक्स वाली को एक साइड ले जाइए, एक्स माइनस में एक्स बाई टेन माइनस में वन पॉइंट फाइव बाई टेन। ये लॉन्ग मेथड लेके चल रहा हूँ, कुछ बच्चे फट से बोलेंगे सर ऐसे करा दो, इतना आसान था, आप पता नहीं कितना घुमा रहे हो। मैं वो भी कराऊंगा, पहले लॉन्ग मेथड तो करा दूं मैं। इसके बाद क्या होगा, इसमें से माइनस करोगे तो क्या होगा, ये ये दस एक्स हो जाएगा, माइनस में एक्स माइनस में वन पॉइंट फाइव एक्स, ये एक्स है, ठीक है, डिवाइडेड बाई क्या आएगा टेन, छब्बीस सौ पच्चीस। तो ये माइनस करोगे तो दस में से आपका दो x point seven point seven point five आ जाएगा, तो seven point five x is equal to छब्बीस सौ पच्चीस दस जीरो लग गया, ठीक है। एक्स इज इक्वल टू छब्बीस पच्चीस zero divided by seven point five, क्या आया पैंतीस सौ रुपये। साहब ये पैंतीस सौ सेल्स आ गया हमारा। सेल्स क्या आया सर? सेल्स है हमारा पैंतीस सौ। तो इसके बेसिस पे अगर पर पैसेंजर किलोमीटर निकालना चाहते हो तो पैसेंजर किलोमीटर निकालना है तो पैंतीस सौ टोटल आया और इसके ऊपर किलोमीटर कितने चल गए भाई साहब? किलोमीटर किलोमीटर एक लाख बीस हजार डिवाइडेड बाय एक लाख बीस हजार, तो पैंतीस सौ डिवाइडेड बाय एक लाख बीस हजार, तो ये आ गया zero point zero two nine.
two nine passenger kilometre, check करिए, zero point zero two nine passenger kilometre. Point थोड़े बहुत एक आध, एक आध पॉइंट के बाद चेंज हो सकता है, इससे ज्यादा नहीं। ठीक है, किसका है? जीरो पॉइंट थ्री है ना, जीरो पॉइंट जीरो थ्री होगा। हाँ तो टू नाइन है वो राउंड फिगर, हाँ तो वही तो हो गया, पॉइंट से पहले कितनी भी जीरो लगा लो तो कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, अब इसको साहब शॉर्टकट और एक बार क्वेश्चन समझते हैं, इसको बहुत जरूरी है, मैंने कर तो दिया सॉल्यूशन। देखिए मैं सवाल को मिटा देता हूं क्योंकि इस क्वेश्चन में इतना कुछ हो जाएगा अंदाजा नहीं था। ठीक है, चलिए अब इसको मार्क करते हैं। देखिए कहता है Prakash transport company have given 20 kilometre distance, तो मैंने यहां पे दिखाया 20 किलोमीटर डिस्टेंस, तो 20 किलोमीटर जाना और आना buses. The bus cost of the company पांच लाख, पांच लाख का कॉस्ट है और इंश्योरेंस तीन परसेंट, तो इसका तीन परसेंट हमारा इंश्योरेंस का चार्ज आएगा, जो मैंने डायरेक्टली दिखा दिया यहाँ पे इंश्योरेंस का चार्ज, और वन बाई ट्वेल्व कर दिया क्योंकि लास्ट में पता चल गया था कि averagely run on the bus पच्चीस डे इन अ मंथ, तो हम मंथ के हिसाब से निकाल रहे थे, तो वन बाई ट्वेल्व मैंने लास्ट में कर दिया। ये मंथ निकालने के लिए है वन बाई ट्वेल्व। पहले पॉइंट में बताइए किसी को डाउट, क्लियर है ये वाला पॉइंट? चलिए आगे, एनुअल टैक्स विल बी एक हजार, एनुअल टैक्स है एक हजार है, तो एक हजार एनुअल का मतलब क्या होता है साहब? एनुअल का मतलब होता है पूरे साल का, और पूरे साल के हिसाब से अगर मैं डिवाइड कर दूं तो ये आ गया हमारा एनुअल टैक्स का, जो कि एक बटा बारह कर दिया, ये आ गया एक हजार। बस likely to be last five year, ये पता नहीं क्या बोलना चाह रहा है, लेकिन इसका मतलब हमने मान लिया कि ये लाइफ भी होगा क्योंकि पिछले पांच साल या likely to be last, likely to last का मतलब है कि ये एंड हो जाएगा पांच साल के बाद, तो इसका मतलब ये लाइफ है। नोट में भी क्लियरिटी दे दिया कि पांच साल का लाइफ होगा, और इससे हमें डेप्रीशिएशन निकालने में मदद मिलेगी, जो कि पचास हजार पे पांच साल कोई स्क्रैप है नहीं, तो एक साल का डेप्रीशिएशन कितना आ गया हमारा दस हजार, तो एक साल का डेप्रीशिएशन दस हजार है, क्योंकि ये महीने का है तो डिवाइडेड बाय वन बाई ट्वेल्व किया तो एक महीने का डेप्रीशिएशन हमने निकाल लिया, क्योंकि ये महीने का है तो ये डेप्रीशिएशन निकाल लिया। सर ये तो समझ नहीं, क्या कह रहे हैं सर, कैसा चैप्टर दे दिया हमें। अब देखो शुरू में करा देता तो क्या होता। अरे आप प्रैक्टिस करो, जो क्वेश्चन मैंने कराए वो करो, बहुत आसान चैप्टर है ये। मशीन आवर रेट और ये दोनों एक दूसरे से हैं, लेकिन इसमें पता है कि अंडरस्टैंडिंग पावर चाहिए। अगर अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही, पहले वाले जो चैप्टर थे फॉर्मेटिंग बेस्ड थे, उसके अंदर फॉर्मेट, ये थोड़ा सा नॉलेज बेस हो गया कि आपको समझना पड़ेगा कि क्या करना है बस। चलिए द ड्राइवर्स, ड्राइवर्स, ड्राइवर्स की सैलरी है सर, ड्राइवर की सैलरी एक सौ पचास रुपए महीने की, हम पर मंथ के हिसाब से निकाल रहे हैं, तो ड्राइवर का सैलरी मैंने एक सौ पचास रुपए ले लिया। मैं पढ़ के दोबारा बता तो रहा हूं। कंडक्टर की सैलरी सौ रुपए, भाई कंडक्टर को सस्ता सैलरी दिया गया सौ रुपए, ज्यादा सैलरी नहीं देंगे कंडक्टर को। एडिशन दस परसेंट कमीशन दिया जाएगा टेकिंग का, तो यहां पे टेकिंग का मतलब सर सेल्स का दिया जाएगा। मैं इसको दूसरे तरीके से भी करके दिखाऊंगा।
To be shared by the driver and conductor equally, और ड्राइवर कंडक्टर बोलता है हम दोनों तो बराबर बराबर बांट लेंगे। Cost of stationery will be 50, cost of stationery 50 था पर मंथ का, तो मैंने यहां पे दिखा दिया। इसके बाद मैनेजर की सैलरी 350 पर महीने का, उसे भी दिखा दिया। उसके बाद कहता है पेट्रोल खर्चा होगा 2500 किलोमीटर, जैसे ही गाड़ी चलेगी 100 किलोमीटर वैसे ही आपका 25 रुपए जल खर्च हो जाएगा। तो हम पहले कार को निकाल लें, जो भी बस है कितना चलेगा, 120 तो एक दिन में चलेगा, क्योंकि राउंड ट्रिप कितने लेगा वो 3 ट्रिप लेगा, तो 120, और दिन होंगे, ये डेज हैं सर, डेज कितने 25, तो टोटल चलेगा 3000 किलोमीटर। अगर 3000 किलोमीटर टोटल चलता है तो 3000 किलोमीटर के हिसाब से देखा जाए तो 100 किलोमीटर को मैंने डिवाइड कर दिया और 2500, तो पेट्रोल का खर्चा एक महीने का, क्योंकि ये एक महीने का ही किलोमीटर है तो पेट्रोल का भी खर्चा आ गया हमारा 750 रुपए। चलिए साहब, the bus will be make 3 trip, जो कि हमने पहले ही कर दिया था एवरेज 40 पैसेंजर के साथ जाएगा, तो पैसेंजर किलोमीटर कैसे निकालेंगे सर? ये क्या है, ये किलोमीटर है, और ये क्या है सर, पैसेंजर है, दोनों को मल्टीप्लाई किया तो पैसेंजर किलोमीटर आ गया। ठीक है, चलिए अज्यूम 15% प्रॉफिट टेकिंग, कहता है कि 15% प्रॉफिट सेल्स पे भी होगा। Calculate bus fare to charge, ये वाली लाइन जो कह दी ना कि चार्ज टू ईच पैसेंजर, मतलब भैया हमें निकालना है कि पैसेंजर से कितना लेना है, इसमें प्रॉफिट भी ऐड करना पड़ेगा। देयर विल बी रन। अब देखिए मैंने क्या किया, ये कॉस्टिंग निकाला, कॉस्टिंग निकाल के ये कितना आ गया सर, नौ सौ उनसठ रुपए। ध्यान दीजिए कॉस्टिंग कितना आ गया, नौ सौ उनसठ। अब इसकी भी कॉस्टिंग मैं करने लगा, इसकी भी कॉस्टिंग करने लगा, तो अभी ये पूरा कॉस्टिंग टोटल कॉस्ट निकल ही नहीं सकता जब तक कि उसका कमीशन ना डाल दे। जब तक कि उसका कमीशन ना डाल दे तब तक तो टोटल कॉस्ट ही नहीं आएगा भाई साहब। लेकिन वो बोल रहा है कि भैया पहले सेल्स का मैं 10% लूंगा, तो इसका मतलब सर सेल्स का 10% लेगा तो सेल्स पता करना पड़ेगा। मैंने लेट कर लिया सेल्स क्या हमने कर लिया एक्स, एक्स का तू 10% ले रहा है ना तो एक्स बाई टेन तेरी कमीशन होगी, सीधी सी बात है, ये आ गया। इसके साइड बाय साइड मैं एक और तरीका करने वाला हूं, साइड बाय साइड मैं थोड़ा सा आसान तरीका, जिसको जो समझ में आए कर लेना भाई। ये 83 आ गया, 750, 833। एक बार कोई बच्चा इसका टोटल कर दे जल्दी जल्दी फटाफट टोटल करके बता दे, मैं कमीशन नहीं लेना चाहता अभी। एक ये वाला 1666, ठीक है, 1666, 1666, ये आ गया। चलिए अब हमने इसको कैसे करा, एक इक्वेशन बना लिया, मैं पुरानी बातें कर रहा हूं फिर नई बातों पे आऊंगा। एक इक्वेशन बना लिया कि सर सेल्स जो होता है ना कॉस्ट प्लस में प्रॉफिट होता है, ये तो सर बचपन से ही पता है कि यही दुनिया का हर जगह सेल्स कॉस्ट प्लस में प्रॉफिट माना जाता है। सेल्स को आपने लेट किया एक्स, तो इसकी जगह एक्स लिख दिया। कॉस्ट की बात करें तो कॉस्ट क्या होगा, ये और प्लस में ये, तो इन दोनों को जोड़ दिया तो कॉस्ट हो जाएगा। प्रॉफिट किस पे है सर, सेल्स के ऊपर है, तो यही मैंने आगे करा सर, यही मैंने आगे करा। पहले टोटल कॉस्ट निकाल लिया सर, टोटल कॉस्ट ये निकल गया हमारा, इन दोनों को जोड़ करके क्या निकल गया सर, टोटल कॉस्ट। और इसको सॉल्व करने के बाद कंटिन्यू ये आ गया। अब ये कॉस्ट है तो मैंने इसको कॉस्ट की जगह पे पुट कर दिया, इसको मैंने कॉस्ट की जगह पे पुट कर दिया। और ये कैसे निकला सर? पंद्रह परसेंट था। पंद्रह परसेंट किसका है सर ये? टेकिंग टेकिंग का मतलब सेल्स सेल्स क्या था? एक्स एक्स का पंद्रह परसेंट किया एक्स की वैल्यू सॉल्व करा तो मुझे सेल्स पता चल गया कि पैंतीस सौ रुपए की सेल हुई है। अगर आपकी सेल्स पैंतीस सौ रुपए की है और टोटल 120 किलोमीटर चलाओगे आप, एक लाख बीस हजार किलो पैसेंजर मीटर, तो इसको डिवाइड कर दो तो पर पैसेंजर किलोमीटर आपका आ जाएगा। सर ये तो बहुत लेंदी सा हो गया, अब थोड़ा सा हम शॉर्टकट पे जाएं। साहब हमें ना टोटल कॉस्ट बता दीजिए, साहब टोटल कॉस्ट बता दीजिए। तो सर टोटल कॉस्ट जो है हम बता रहे हैं आपको, टोटल कॉस्ट वो 2625 है। कैसे सर 2625? सर एक नौ सौ उनसठ प्लस में छब्बीस सौ, सोलह सौ छियासठ, ये 2625 रुपए का टोटल कॉस्ट आ गया। अब जो ये कॉस्ट है ना, इसके अंदर अभी एक कमीशन नहीं जुड़ा और इसमें प्रॉफिट नहीं जुड़ा, एक कमीशन नहीं जुड़ा और प्रॉफिट नहीं जुड़ा, तब सेल्स आएगा। तो इसका मतलब सर इसके अंदर दो चीजों को और प्लस कर दें, दो चीजों को और प्लस कर दें, दैट इज आपका 10% प्लस कर दें, दैट इज आपका 15% प्लस कर दें, तो इनको प्लस करने के बाद क्या निकल के आएगा सर? सेल्स आएगा। मींस इसको सेलिंग प्राइस बनाने के लिए ये 85% है। ये कितने परसेंट है हमारा? 85%। तो सिंपल सा लॉजिक है सर, 2625 जो है वो 85% है और सेल्स हमेशा 100% के बराबर होगा, तो इसको 100 किया तो क्या आ गया जवाब? चेक करिए, क्या ये भी आ गया 3500? तो ये दो स्टेप में हो गया, बस आपको समझने का दिक्कत है कि कैसे समझते हो आप। क्या 75? अच्छा 75 आएगा, 75 आप चेक कर लीजिए एक बार, टोटल माइनस प्लस कर लीजिए जो भी है, क्योंकि, आ, 10 और 15 25, हाँ सर 75%। सर पहले मेथड काफी इजी था अगर सच बोलूं तो। मैंने कहा ना जो आपको अच्छा लगे तो वो करिए आप, <laughs> जो अच्छा लगे आप वो करिए। मैं तो देखो शॉर्टकट जहां पे होता है ना वो रास्ता मुश्किल ही होता है, क्योंकि उसके अंदर आपको दिक्कतें ज्यादा आएगी, और लॉन्ग वाले में चलोगे लेकिन सीधा रास्ता मिलेगा। तो ये लॉन्ग है, सिंपल बेसिक यूनिटरी मैट्रिक मेथड कह लो कि sales is equal to cost, put करो पुट करो, एक्स की वैल्यू निकाल लो, ठीक है। और पेपर में बताऊं ना तो आप लॉन्ग मेथड से भी कर लोगे, कोई फर्क नहीं पड़ता, आपका 2 घंटे में कॉस्ट का पेपर खत्म हो जाता है, 2 से 2.5 घंटे में खत्म होता है पेपर, बहुत कंसाइल और छोटा पेपर आता है इसका, लेकिन लॉजिकल पॉइंट आता है। मान लेते हैं एक क्वेश्चन मशीन आवर रेट का आ गया, एक आ गया operating कॉस्ट का, जो बच्चे बोल रहे गंदा चैप्टर है वो तो चला ही गया। और इस क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन 15 नंबर में कितना टाइम ले लोगे सर? आधा घंटा नहीं लगेगा पेपर में। इस क्वेश्चन में फॉर्मेट बनाया फटाफट, सामने क्वेश्चन पेपर मेरा लिखा, टोटलिंग किया, फटाफट निकाल दिया, 20 मिनट में कर दोगे आप। एक क्वेश्चन आपके पास है, हम अब एक कॉन्सेप्ट देख लेते हैं फटाफट से विदाउट डिले किए हुए। इसके अंदर हमने काफी सारे सवाल तो कर लिए थे, जो भी सवाल किए थे। एक होता है हमारा ना, जब ट्रक होता है ना, ट्रक, अब ट्रक के अंदर पैसेंजर जाएगा या सामान जाएगा बताओ? ट्रक के अंदर क्या जाएगा? सामान, दैट इज गुड्स। अब गुड्स जब जाता है ना तो आपको पता है कि ट्रक ना कई बार क्या होता है कि पूरा का पूरा ट्रक तोला जाता है, जिसे धर्म कांटा कहते हैं। मैं आपको दिखा भी देता हूं धर्म कांटा क्या होता है साहब। आपने देखा हो ना देखा हो, लेकिन आपको क्लियरिटी मिल जाएगा। धर्म कांटा पहले मैं समझता था यहां पे फैसला होता है, कहां आ गया धर्म कांटा? अच्छा, धर्म कांटा इमेज देखिए, ये तो मूवी वगैरह आ गई है, कोई बात नहीं। ये देखिए, कोई गाड़ी वाड़ी हो तुलती हुई तो वो देख लेते हैं। कौन सा ले, वैसे तो दिख रहा है हमें पूरा का पूरा ट्रक तुल रहा है, पर ये इंग्लिश ट्रक है। चलो मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ एग्जाम्पल। ये देखिए, ये आपके सामने देख रहे होगे, ये क्या है? ये पटरी नहीं है। आप ये सोच रहे हो कि रेल की बस की पटरी, ऐसा नहीं है। ये इसका मालिक है और यहां पे ट्रक आता है और ट्रक के ट्रक तोल दिए जाते हैं, ट्रक के ट्रक, और ट्रक के अंदर भी सामान होता है और उस सामान का वेट किया जाता है। ट्रक का अलग वेट होता है, सामान का अलग। तो जो यहाँ का पर्सन होता है ना, वो बोलता है भैया अब ये बताओ तुम, तुम्हारा जो ट्रक का किलोमीटर, इसके अंदर जितने भी सामान डले होंगे ना, उसको निकाला जाएगा हमारा टन किलोमीटर से। किससे निकाला जाएगा सर? टन किलोमीटर से हमें निकालना पड़ेगा कि कितने ट्रक, ट्रक में कितने टन सामान जाएंगे और ये कितने किलोमीटर चलेगा। तो हर किलोमीटर का उस टन के हिसाब से वैल्यूएशन निकाला जाएगा, तो उसे बोलते हैं टन किलोमीटर। तो पहले इसकी बात करें, ये बड़ा चालाक होता है, ये बोलता है भैया तुम्हारा रेट कैसे निकालना है। बोलेगा दो रेट निकल सकते हैं, एक होता है कमर्शियल टन किलोमीटर और एक होता है एब्सोल्यूट टन किलोमीटर। दो टन किलोमीटर होते हैं निकालने के यहाँ। तो हम इस चैप्टर के अंदर वही सीखने वाले हैं सर। सर क्या सीखने वाले हैं कि जब कभी भी, जब कभी भी हमारा ट्रक, ट्रक के साथ जब सामान तुलेगा तो उसे हम बोलेंगे ट्रक के अंदर जो सामान जाएगा वो किसमें जाएगा सर? जो इस ट्रक के अंदर सामान जाएगा उस सामान को हम किसमें मेजर करेंगे? टन में बेसिकली। और ये जितने किलोमीटर चलेगा उसको हम किसमें मेजर करेंगे? टन किलोमीटर में। तो आपसे सवाल में पूछा जाएगा टन किलोमीटर। सर इसके निकालने के कितने तरीके हैं? सर दो तरीके हैं, एक है एब्सोल्यूट किलोमीटर और एक है हमारा कमर्शियल टन किलोमीटर, ठीक है ना। लास्ट ईयर एग्जाम में भी पूछा गया था ये।
एक एब्सोल्यूट टन किलोमीटर। तो आज जो हम सीखने वाले हैं, क्या सीखने वाले हैं? पिछली क्लासेस में हमने क्या सीखा था? पैसेंजर पर किलोमीटर, यानी एक पैसेंजर इतनी दूरी तय करता है तो उससे कितना किराया वसूला जाए। अब सीखेंगे कि सामान को जब कुरियर वाले ले जाएंगे तो उससे पर किलोमीटर का कितना पैसा लिया जाए किलो के हिसाब से। आपने देखा होगा कुरियर वगैरह जब जाता है तो वो किलो के हिसाब से चार्ज करते हैं, ठीक है ना, डिस्टेंस के हिसाब से नहीं करते हैं। तो आपके सामने एक सवाल है, इसी सवाल को करते हैं। बहुत बेसिक सा कॉन्सेप्ट है, बहुत बेसिक सा सवाल रहता है। अब सर कमर्शियल और इसमें क्या फर्क है? एब्सोल्यूट का मतलब आपको समझ में आ जाएगा, देखो फिर कमर्शियल बात करेंगे। कहता है truck loaded 10 kilometre from station P. तो सर ये कि यहाँ पी स्टेशन है, ध्यान से समझिएगा। यहां पे एक ट्रक लोडेड हुआ, लोडेड का मतलब ट्रक में सामान रखा गया, एंड इट्स अपलोड 4 टन, और इसके अंदर सामान रख दिया गया 4 टन भाई साहब, एट स्टेशन क्यू, और ये पी से स्टेशन क्यू पे आ गया। एंड रेस्ट कहता है कि यहां पे एक ट्रक था स्टार्ट 10 टन को लेके, इट्स अनलोड, अनलोड कर दिया यहां पे, सॉरी मैंने थोड़ा सा गलत तर्जम से ले लिया, ये 10 किलो टन लेके चला था, 10 टन लेके चला, और यहां तक आते आते उसने क्या करा, 4 टन यहां से उतार दिए। अब इसके बाद कहता है 4 टन अनलोड, अनलोड का मतलब क्या होता है सर, उतार देना, वहां से निकाल दिए सामान। 4 टन निकालने के बाद Q rest of goods R station, यहां से क्यू चला और एक आर स्टेशन पे आया। तो मुझे आप जवाब दीजिए, यहां से यहां कितना सामान लेके चला होगा ये, यहां से यहां, क्योंकि 4 तो उतार दिए तो 6 टन लेके चला होगा यहां से यहां तक, ठीक है sir. Are reached back directly to P, और आर यहां से सीधा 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 पी के पास आ जाता है, ठीक है ना, डायरेक्ट आता है ये आर पी के पास। रीलोडेड विद 8 टन, और यहां से लेके कितना चलता है ये, 8 टन। सवाल समझ में आ रहा है आपको, क्या कहना चाह रहा है? Distance between P and Q, तो R and, uh, Q and R and R to P 40 और 60। कहता है भाई साहब यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है वो है हमारा कितना सर, वो हमारा है 40 किलोमीटर, और यहां से यहां तक डिस्टेंस जो है वो कितना है हमारा 60 किलोमीटर, और सर यहां से यहां तक डिस्टेंस कितना है 80 किलोमीटर। मैं एक बार इस सवाल को और पढ़ के और साफ-साफ कर दूंगा, ठीक है। यहां तक मैं दोबारा मिटा देता हूं, कुछ बच्चे कंफ्यूज हो गए होंगे, मैंने थोड़ा जल्दी जल्दी बोल दिया है, कोई बात नहीं, दोबारा पढ़ लेते हैं, ठीक है, दोबारा कर लेते हैं दोबारा। तो आज जो हम सीख रहे हैं, क्या सीख रहे हैं सर, न्यू चीजें सीख रहे हैं। हम निकालना सीखेंगे एब्सोल्यूट टन किलोमीटर और commercial ton kilometre. Ton kilometre के अंदर मतलब होगा सर कि हमारा कोई भी बस होगा, कोई भी बस तो नहीं खैर, कोई भी ट्रक होगा, इसके अंदर जो गुड्स होगा इस गुड्स को हम करेंगे टन के मेजरमेंट में और इसके डिस्टेंस को करेंगे किलोमीटर में, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा, टन किलोमीटर हो जाएगा। ठीक है सर, एक सवाल है, इस सवाल की मदद से समझते हैं। कहता है हमारा सर एक truck with loaded ten ton goods P station. हमारे पास स्टेशन की बात कर लेते हैं, साफ साफ लाइन खींच लेते हैं। चलिए ये लाइन है हमारा, ठीक है ना, इससे आपको बेहतर समझ में आएगा। यहाँ क्या है हमारा सर? पी, और इधर क्यू क्या होगा हमारा सर? क्यू, नहीं नहीं क्यू इतनी दूर नहीं ले जाना, पी। यहाँ पे हमने लोड करा, एक हमारा ट्रक है और इस ट्रक के अंदर हमने लोड किया। सर कितना लोड किया सर आपने ये बता दो। यहाँ पे लोड किया टेन टन, कितने लोड किए हमने? Ten tons, ten tons, ten tons, ठीक है। क्या आप समझ पा रहे हैं? टेन टन्स लोड कर लिया, ठीक है। अब टेन टन्स लेके ये इसको लेके चला सर, टेन टन्स को ये यहाँ से लेके चला, और जैसे ही लेके चला लेके चला लेके चला लेके चला लेके चला, एक स्टेशन बीच में आया, उस स्टेशन का नाम क्या रख दिया? क्यू। और क्यू पे इसने क्या करा, इस ट्रक में से कुछ सामान उतार दिए, और कितने टन उतार दिए? फोर टन उतार दिए। कितने उतार दिए इसने? अरे फोर टन उतार दिए, चार टन। अरे ये कैसा हो गया ये, ये तो लिख टाइपिंग करने लग गया। मैंने क्या ले लिया यहाँ से? अरे मैंने ये ले ली फोर टन। अब फोर टन उतारते ही फिर ये ट्रक जो था, ये ट्रक कंटिन्यू चलने लगा, रुका नहीं। फोर टन उतारते ही यहाँ के बाद फिर चलने लगा, चलने लगा, चलने लगा, चलने लगा, चलने लगा, चलने लगा, और एक स्टेशन पे पहुंच गया। दैट इज हमारा कौन सा स्टेशन था ये? क्यू के बाद हमारा कौन सा स्टेशन था? आर। और इस स्टेशन पे पहुंच गया और यहाँ पे इसने सारा सामान उतार दिया। कितने सामान उतारे होंगे यहाँ पे इसने? छह टन उतार दिए होंगे। तो अगर मैं आपसे बड़ी सिंपल सी बात पूछूं और बड़ी बेसिक से बात पूछूं, तो यहां से यहां तक वो कितने टन सामान लेके चला? दस टन। और फिर यहां से यहां तक कितना सामान लेके चला वो? छह टन। ठीक है, अब मैं क्वेश्चंस भी पढ़ देता हूं, कई बच्चे बोलेंगे सर क्वेश्चन तो पढ़ ही नहीं रहे, खुद ही खुद कर रहे हैं। तो चलिए क्वेश्चन भी पढ़ देते हैं हम। क्वेश्चन में देखिए टेन टन लेके चला पी से और अनलोड कर दिए चार टन, कहां पे कर दिए? क्यू पे। Rest of goods R station पे कर दिए उसने, और रीच बैक पी से पी पे वापसी आ जाता है। कहने का मतलब सर इसका है कि ये वापस आ रहा है। सर कहां से वापस आ रहा है? यहां से फिर से ये वापस आ रहा है, तो यहां से ये वापस आएगा, तो वापस यहां से जब वो यहां से यहां पे जब ये वापसी आएगा, ध्यान दीजिएगा, जब यहां से यहां पे वापसी आएगा तो ये कितने टन लेके चल रहा है?
अब इनके डिस्टेंस की बात करें तो कुछ बच्चे हैरान हो सकते हैं डिस्टेंस में कि सर यहाँ से यहाँ के डिस्टेंस जो है वो 40 किलोमीटर है और यहाँ से यहाँ से डिस्टेंस कितना है 60 किलोमीटर, लेकिन यहाँ से यहाँ से डिस्टेंस 80। तो एक बच्चे का सवाल आया, सर जा 100 रहा है तो आ 80 कैसे रहा है? तो आ शॉर्टकट से आ रहा है, सिंपल सी बात है, ठीक है ना। आ किससे गया वो? शॉर्टकट से। अब हम निकालते हैं सर कितने किलोमीटर चला, पहले तो ये देखो। तो पहला पॉइंट P से लेके Q तक हमारा अगर निकालें तो क्या आएगा, 10 टन और 40 किलोमीटर, तो टोटल हो गए 400। अब Q to R पे जाएंगे हम तो कितने, 6 किलोमीटर और कितना डिस्टेंस 60, तो 6 चौके 24। अब वापस आ गया R से 360, ओके 360, 360, 360। अब R से जब P पे आया तो 8 टन लेके और 80 किलोमीटर तो 640। तो सर टोटल टन किलोमीटर कितना हो गया साहब? टोटल टन किलोमीटर हो गया 400, 360, 640, 1400 ton kilometre. Total ton kilometre कितना हो गया? टन किलोमीटर 1400। इस वाले प्रोसेस में आप देखोगे सर ऐसे ही आप भी करने वाले थे, इसको बोला जाता है एब्सोल्यूट टन किलोमीटर। ये क्या है सर? ये है absolute ton kilometre. Sir absolute ton kilometre कैसे निकाला जाता है? फॉर्मूला क्या आता है एब्सोल्यूट टन किलोमीटर का? बड़ी सिंपल सी बात है कि जितने किलोमीटर चला वो इनटू में क्या कर देंगे, टन, जितने टन लेके चल रहे हो। तो इसको अगर ऐसे मल्टीप्लाई करोगे तो ये क्या होगा हमारा एब्सोल्यूट किलोमीटर। पहले बताइए किसी को डाउट इस वाले में, किसी को डाउट इस वाले पॉइंट में? क्लियर? चलिए क्लियर है सर। चलिए अब जो हम अगला निकालेंगे, जो दूसरा सवाल इसने पूछा है, कौन सा पूछा है? Commercial ton kilometre. Commercial ton kilometre, ton kilometre, commercial ton kilometre. साहब जो कमर्शियल टन किलोमीटर होगा वो कैसे आएगा? इसके अंदर हमें सहारा लेना पड़ता है, मैं बता देता हूं। हम निकालते हैं एवरेज, एवरेज टन का। और भाई साहब ये टन ही नहीं हो सकता, आपका कमर्शियल केजी किलोमीटर भी हो सकता है, एब्सोल्यूट केजी किलोमीटर भी हो सकता है, क्विंटल किलोमीटर भी हो सकता है। तो जिसमें हो सकता है, देखो जो मेजरमेंट का तरीका है, टन है, किलो है, और जो कि मैंने कहा केजी आ गया आपका, तो किसी में भी पूछा जा सकता है, हम निकाल सकते हैं। तो कहता है एवरेज टन निकाल लीजिए और इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए टोटल डिस्टेंस से।
टोटल डिस्टेंस से। तो अगर एवरेज निकाले हम तो एवरेज में हमारा टोटल कितना सामान जा रहा है, तो सामान देखेंगे तो यहाँ से यहाँ तक चल रहा है हमारा दस किलोमीटर। तो एवरेज कैसे निकालेंगे, एवरेज टन, तो देखिए यहाँ से यहाँ सामान कितना गया दस, फिर यहाँ से यहाँ कितना गया छः, फिर यहाँ से यहाँ कितना गया आठ, और एवरेज के लिए डिवाइड क्या करेंगे टू, डिवाइड क्या करेंगे टू, तो दस छः सोलह और आठ कितने हो गए चौबीस, तो ये हो गया। अब टोटल डिस्टेंस गिन लो भाई साहब, टोटल डिस्टेंस कितना है चालीस और साठ। टोटल डिस्टेंस अगर मैं कहूं टोटल डिस्टेंस, तो भाई साहब चालीस प्लस साठ प्लस अस्सी आने का, तो कितने हो गए एक सौ अस्सी। तो अगर हम देखें यहाँ पे तो ये आ गया आपका बारह, तो आपका आ जाएगा commercial, commercial ton kilometre. Sir commercial ton kilometre आएगा बारह गुणा में एक सौ अस्सी, दैट इज कितना आ जाएगा हम्म इक्कीस साठ, ज्यादा तो नहीं आ गया ये, दस प्लस छः प्लस आठ डिवाइडेड बाय तीन, एक सौ अस्सी, नहीं ये दो नहीं होगा, एवरेज में तीन आएगा, ये ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, तीन है ना पॉइंट, तो ये एवरेज में तीन आएगा, एक दो तीन, जितने डिस्टेंस होंगे उससे डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा आठ, और यहाँ भी आ जाएगा सर आठ, हाँ एवरेज में तीन आएगा आठ, तो ये आ जाएगा चौदह सौ चालीस। देखिए कोई डाउट? हाँ जी नेहा, डिवाइड तीन से कर दिया है, बताइए डाउट क्लियर है, समझ में आया टन किलोमीटर कैसे निकालते हैं? तो ये छह नंबर पांच नंबर में पिछली बार टेन ईयर में जिसने ले रखा है ना सवाल आया था ये। अब जिन बच्चों ने कर रखा हो, बहुत छोटा सा सवाल है, कर दिया होगा, नहीं कर रखा होगा तो रह गया होगा। चलिए एक और सवाल देख लेते हैं। देखिए क्या कहता है सवाल में, इसमें भी हमें क्या निकालना है नहीं निकालना है देख लेते हैं। तो यहाँ भी कुछ कमर्शियल टन किलोमीटर की बात कर रहा है और calculate the total commercial ton kilometre and cost per ton kilometre when the total monthly charge lorry, total हम सत्ताईस हजार रुपए चार्ज करेंगे, what should be the company charge. पूरा शुरू से पढ़ लेते हैं। कहता है एक ट्रांसपोर्ट कंपनी है, फ्लीट ऑफ लॉरी, मतलब लॉरी का मतलब है कि भाई ट्रक में सामान भर के जा रहा है। एक ट्रांसपोर्ट कंपनी है, carry a goods Delhi to Panipat. तो सर हम एक डिस्टेंस बना लेते हैं, ये हमारा दिल्ली है और ये हमारा पानीपत है, ठीक है ना। अब वो क्या करता है कि एक कंपनी है जो कि, सॉरी एक लॉरी है जो कि दिल्ली से पानीपत 100 किलोमीटर का दूरी है, यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस है हमारा 100 किलोमीटर। ईच लॉरी कहता है कि हमारे पास कितने फ्लीट ऑफ लॉरी, फ्लीट का मतलब भाई साहब बहुत सारा, एक ना बंच, बहुत सारी लॉरी है जिसके अंदर सामान भरा हुआ है। कहता है each lorry which operate 25 in average in the month, भाई साहब ये 25 दिन चलेगा। कितने दिन चलेगा? 25 डेज। तो आप ये भी ध्यान रखना, 100 किलो जाना और 100 किलो वापसी भी आना है। Start every day from Delhi loaded 4 ton, और दिल्ली से जब भी स्टार्ट होता है ये कितने टन लेके चलता है? 4 टन्स लेके यहाँ से स्टार्ट रवाना हो जाता है। रिटर्न पानीपत लोडेड 2 टन, और वहाँ से वहाँ पे जाके फिर यहाँ से जब वापसी आता है ना तो ये कितने टन लेके आता है? 2 टन्स वापसी लेके आ जाता है। Calculate total commercial ton kilometre. तो साहब टोटल कमर्शियल टन किलोमीटर कैसे आएगा? टोटल टन किलोमीटर सर क्या आएगा? एवरेज, एवरेज टन इनटू में, इनटू में क्या आएगा हमारा? टोटल किलोमीटर। तो एवरेज कैसे निकालेंगे हम? Average ton kilometre sir distance हम देखेंगे 4 किलो जा रहा है यहाँ से, 4 टन, और प्लस वापसी में कितने टन? 2 टन। तो डिवाइड किससे करेंगे? 2, 2 के आगे हमारा 3 टन आ गया। डिस्टेंस की बात करें, बताइए कितना डिस्टेंस होगा? 100 किलोमीटर और प्लस 100 यानी 200। तो आंसर आ गया हमारा commercial, commercial ton that is आ गया हमारा कमर्शियल टन में देखा जाए तो 25, क्या आएगा? 3 इंटू में 200 दैट इज 600 टन किलोमीटर, ये आ गया। सवाल में कहता है कि भाई साहब आपको ये भी बताना है cost per ton kilometre monthly lorry का चार्जेस ये है। चलिए सर अब आप पर टन किलोमीटर कॉस्ट तो बता ही सकते हैं। Cost per ton kilometre is equal to क्या आएगा? कॉस्ट डिवाइडेड बाय टोटल या कमर्शियल टन किलोमीटर, है ना।
कमर्शियल टन किलोमीटर। तो साहब कॉस्ट कितना है? कॉस्ट है हमारा, सवाल में दे ही रखा है। टन कितना निकाला हमने? 600। तो करिए क्या आता है, कितने? तो 45 आ गए, 600 और 45 आ गया। यहां तक किसी को डाउट है तो बताइए। अच्छा बच्चे कह रहे हैं सर 25 से तो मल्टीप्लाई करना भूल ही गए। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, रह गया। हम एक टन किलोमीटर का निकाल रहे हैं ना, एक दिन का निकाल रहे हैं, 25 से कर देंगे इसको, ठीक है। यानी यहाँ थोड़ा कॉस्टिंग में फर्क आ जाएगा फिर, यानी ये एक दिन का हो गया तो 25 डेज का क्या होगा? ये पर डे है या यहीं कर दे 25 से, इसी को कर दो सर, इसको 25 से मल्टीप्लाई कर दो, कितने आएंगे? 5000। बताना जरा, 2500 इंटू दो, 5000 ही तो आएंगे। कितने आ जाएंगे? 15,000। ये लो जी, वो मैंने पर डे का निकाल दिया, मेरे ध्यान से नहीं रहा, मंथ से भी डिवाइड करना, वहां लिख दिया था, यहाँ नहीं लिखा, तो 15,000 से डिवाइड करो तो कितना आएगा? 1.8 पर टन किलोमीटर, ठीक है। अब आगे क्या कहता है सवाल में, पर टन किलोमीटर के बाद कहता है what rate per ton kilo should be company charge if plant earn gross profit 20% the freight. अब द फ्रेट का मतलब है 20% ऑन सेल्स, क्योंकि फ्रेट हम कस्टमर से वसूलेंगे और कस्टमर से जो हम फ्रेट वसूलेंगे वो तो भैया सेल्स ही हो गया एक तरीके से, तो फ्रेट का मतलब है सेल्स। तो फिर से वही फॉर्मूला लगा दो sir, sales is equal to cost plus में जीपी। सेल्स नहीं पता एक्स, कॉस्ट पता है 1.8, जीपी कितना है 20% ऑफ, तो 20% निकालेंगे तो एक्स बाई फाइव, सॉल्व कर लो इसे, four x divided by five is equal to 1.8, multiply divide divide कर लेते हैं, 1.8 इंटू में फाइव डिवाइडेड बाई फोर, तो भाई साहब ये आ गया एक्स का वैल्यू, यानी सेल्स आ गया 2.25, 2.25 हम कस्टमर से वसूल लेंगे। तो ये हमारा सवाल हो जाता है डन। समझ में आई बात आपको? ये ऑनर्स के भी किताब में शायद, हाँ ठीक है, क्लियर है, कोई डाउट?
एक बार रिपीट कर दें। देखिए सवाल में क्या था, मैं रिपीट कर देता हूं एक बार सवाल। सवाल में क्या कहता है कि भाई हम दिल्ली से पानीपत का सफर दू-, दूरी तय करेंगे, दिल्ली से पानीपत जाएंगे और दिल्ली से पानीपत का डिस्टेंस 100 किलोमीटर का है और हम सामान जो लेके जाएंगे वो 4 टन्स लेके जाएंगे। सामान जो लेके जाएंगे हम 4 टन लेके जाएंगे, 4 टन लेके जाएंगे और फिर जब हम वापसी आएंगे तो सिर्फ 2 टन लेके आएंगे। और कमर्शियल टन किलोमीटर पूछा है तो कमर्शियल में तो एवरेज वाला होता है, एब्सोल्यूट होता है तो दूसरे तरीके से निकलता है, कमर्शियल दूसरे तरीके से, कमर्शियल में एवरेज लग जाता है। तो कमर्शियल टन किलोमीटर के हिसाब से देखा जाए तो हमें पहले एवरेज टन निकालना था, तो जाने का 4 आने का 2, तो कितना हो गया हमारा 4 और 2, तो पर डे कितना हो गया हमारा सर तीन किलोमीटर, तीन टन किलोमीटर चलना हो गया इसका एवरेजली आना जाना मिला के। इसके बाद बोलता है कि जाना आना यानी 100 प्लस 100 200 हो गए, और बोलता है कि महीने में 25 दिन चलेगा, हाँ पूरे महीने का बताओ तो इंटू 25 कर दिया तो 5000 किलोमीटर पूरे महीने के अंदर ये रन करेगा। तो हमने क्या करा भैया, 3 किलो सामान लेके, 3 टन सामान लेके जाएगा, 5000 किलो, तो टोटल 15000 टन किलोमीटर आ गया। सवाल ने खुद कह दिया था कि भैया पूरे महीने में जो हमारा खर्चा होता है ना आने जाने में ट्रक के पेट्रोल डीजल सब मिलाकर 27,000 रुपए का खर्चा आ जाता है। तो बताइए पर कमर्शियल टन किलोमीटर क्या होगा। तो मैंने बहुत सिंपल करा कि जितना कॉस्ट है डिवाइडेड बाय टन किलोमीटर, तो मैंने कॉस्ट को टन किलोमीटर से डिवाइड कर दिया, तो हमारा जो कॉस्ट आ रहा था वो हमें जो पड़ रहा था वो था 1.8। बोला गया कस्टमर से हम ना 20% प्रॉफिट कमाएंगे, तो सेल्स पे प्रॉफिट दे रखा है, तो, तो इस तरीके से मैंने सेल्स के ऊपर निकाल लिया। बहुत सारे बच्चों को यह भी पता होगा सर कॉस्ट पे अगर 20% सेल्स पे 20 है तो कॉस्ट पे 25 डायरेक्ट कर दोगे तो हो जाएगा, वो आपकी इच्छा है जैसे करना चाहें।